Hello and welcome to CodinGunda. आज के Video में हम लोग अपने Social Media Website को आगे बढ़ाएंगे। हमने पिछले Video में basically login and sign up का काम किया था। देखिए यहाँ पे लॉगिन हो रहा है, Login Page खुल गया। साइन अप पे क्लिक करेंगे तो Sign Up Page खुल जाएगा। तो बेसिकली हमने लॉगिन और साइन अप पे काम किया था, लेकिन अभी एक समस्या ये आ रहा है कि अगर हम मान लीजिए यहाँ पे एक अकाउंट बनाते हैं, कुछ भी ईमेल में हम मान लीजिए रैंडमली कोई भी ईमेल डालते हैं, वन टू थ्री डॉट कॉम हम कर देते हैं, ऐसे हमने ईमेल डाला है। एक पासवर्ड में भी हम लोग रैंडमली कोई भी पासवर्ड डालते हैं और अगर हम साइन अप पे क्लिक करते हैं तो देखिए अकाउंट बन चुका है। इस चीज़ के लिए अकाउंट हम लोगों का बन चुका। अगर हम लोग इस ईमेल से लॉगिन करें, यहाँ पे मैंने पेस्ट किया और यहाँ पे लॉगिन करता हूँ, लॉगिन पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए हम लोग लॉगिन भी हो चुके हैं। अब ये लॉग आउट करते हैं सबसे पहले इसके अकाउंट को। तो ये तो बहुत गड़बड़ है भाई कि कोई भी आके यहाँ पे हम लोग का लॉगिन कर ले रहा है, कोई भी गलत ईमेल से भी साइन अप कर ले रहा है। तो हम लोग को ईमेल को verify करना होगा। ईमेल जो हम यहाँ पे साइन अप में ईमेल डाल रहा है यूजर, उस ईमेल को हम लोग को, को verify करना होगा OTP भेज के। तो आज के Video में हम लोग यही करेंगे, ईमेल पे OTP भेजेंगे, verification करेंगे रजिस्ट्रेशन के टाइम। और एक और काम करेंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है, Forgot Password हमने अभी तक इसमें ऐड नहीं किया है। अगर हम लोग Login Page पे आए तो देखिए यहाँ पे Forgot Password अभी तक ऐड नहीं हुआ है, तो हम लोग Forgot Password को भी इसमें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले तो हम लोग Forgot Password को ही यहाँ पे ऐड करेंगे। तो Forgot Password के लिए मैं पहले ही Video बना चुका हूँ, आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, नहीं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप उस Video को देखिए तभी आपको समझ में आएगा। तो मैंने उसके जो कोड्स हैं, जो Forgot Password के कोड हैं, वो मैंने अपने वेबसाइट पे रख रखा है। तो मैं क्या करूँगा कि उसी को सीधा उठाता हूँ, वहाँ से कॉपी करता हूँ। तो मैं सबसे पहले अपना वेबसाइट खोलता हूँ CodinGunda, और मैं आता हूँ अपने वीडियोज वाले सेक्शन पे और Django में Forgot Password, यहाँ पे हम लोग का Forgot Password वाला Video पे मैं आ गया। यहाँ पे देखिए यहाँ नीचे में मैं लिखा हूँ। सबसे पहले तो हम लोग को गूगल से माई अकाउंट से एक पासवर्ड जनरेट करना पड़ता है, ऐप पासवर्ड क्रिएट करना पड़ता है। आप Forgot Password ये Video आप देख सकते हैं, यूट्यूब पे भी मिल जाएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप जाके उसे देख लीजिए, समझ में आ जाएगा आपको। तो हम लोगों को वहाँ पे क्या करना था कि सबसे पहले ईमेल को हम लोगों को अपना ऐड करना था सेटिंग्स डॉट पी वाई में। तो मैं इस कोड को यहाँ से कॉपी कर लूँगा और अपने ईमेल में, अपने सेटिंग्स डॉट पी वाई में इसे ऐड कर दूंगा। तो मैं आता हूँ यहाँ पे, मैं I T scholar खोलता हूँ और सेटिंग्स डॉट पी वाई में मैं इसे ऐड कर देता हूँ।
यहाँ पे सेटिंग्स डॉट पी वाई में मैंने इसे ऐड किया। देखिए ईमेल बैकएंड में Django code dot mail dot backend dot S M T P dot email backend, फिर हमें ईमेल होस्ट में S M T P at dot Gmail dot com और ईमेल user में मैंने यूजर नेम दिया है और पासवर्ड में मैंने यूजर ऐप पासवर्ड से जो पासवर्ड क्रिएट किया है उस पासवर्ड को डाला है। ये आपके लिए ये दोनों चीज़ अलग होगा, आपको ये बस बदल देना है अपने, बाकी सब इसमें सेम रहेगा। Forgot password में मैंने इसे अच्छे से समझाया था, आप उस Video को देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अपना ईमेल बेसिकली ऐड कर दिया है। अब हम लोग इस सेटिंग्स डॉट पी वाई को यहाँ से काट देते हैं। अब हम लोग आते हैं अपने ब्लॉग पोस्ट में। देखिए हम लोग को यहाँ पे यू आर एल्स ऐड करना है तो हम लोग यू आर एल भी ऐड कर देंगे। मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से मैं पूरा यू आर एल कॉपी कर लूँगा और फिर आते हैं अपने यूजर्स के U R L dot P Y में। हम लोग यूजर्स के U R L dot P Y में ही इसे ऐड करेंगे। मैं इसे ऐड करता हूँ यहाँ पे। हमने ये फ्रॉम जो इंपोर्ट है इसको यहाँ से कंट्रोल इंपोर्ट व्यू ऑथ व्यू इसको हम लोग हटा देंगे। मैं इसे सही से सेट कर दे रहा हूँ पहले। मैं इसका भी कोड आपको प्रोवाइड कर दूंगा, GitHub से मिल जाएगा आपको। हमने यहाँ पे जो यू आर एल्स वहाँ पे है, यू आर एल्स को यहाँ पे ऐड कर दिया, password reset, reset done, reset confirm और कंप्लीट पासवर्ड। और हम लोग इंपोर्ट करेंगे सबसे पहले। देखिए यहाँ पे ऑथ व्यू को यहाँ पे इंपोर्ट किया गया है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं कि ऑथ व्यू से ऑथ को हम लोग यहाँ पे व्यू को यहाँ पे इंपोर्ट कर रहे हैं। तो हम लोग अलग अलग भी इसे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा कि इसे ना करके यहाँ पे हम लोग जो ऑथ व्यू और पासवर्ड रखे हैं, ऑथ व्यू को मैं हटा दूंगा, हर जगह से ऑथ व्यू को हटा दूंगा। आप वैसे भी कर सकते हैं। और मैं एक एक को इंपोर्ट कर लूंगा यहाँ से। मैं control C control V done view comma सभी को हम इंपोर्ट कर लेंगे। कंप्लीट व्यू, चारों व्यूज को देखिए, password reset view, reset done view, password reset confirm view, password reset complete view. हमने चारों व्यू को यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है अलग अलग। और यहाँ पे हमने कॉल किया है पासवर्ड व्यू एज व्यू, मतलब सभी काम को हमने यहाँ पे सिंपली कर दिया। इसे हम लोग सेव करेंगे और यहाँ पे हम लोग को टेम्पलेट्स भी बनाने हैं कुछ, तो टेम्पलेट्स को भी हम लोग कॉपी करेंगे और सभी टेम्पलेट्स को यहाँ पे हम लोग बना देंगे। तो मैं इस टेम्पलेट्स को यहाँ पे कॉपी करता हूँ और इसका password reset dot H T M L, तो सबको मैं बेसिकली क्रिएट करता हूँ तुरंत जल्दी से जल्दी। कंट्रोल सी, यहाँ पे जो हम लोग टेम्पलेट लिख रहे हैं पासवर्ड रीसेट व्यू, सबके आगे हम लोग यूजर स्लैश लगा देंगे क्योंकि हम लोग यूजर डायरेक्टरी में ही इस एच टी एम एल फाइल को बनाएंगे। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा user slash user slash password reset dot H T M L, user slash password reset done dot H T M L. मतलब अब आते हैं हम लोग अपने template dot H T M L में यहाँ पे, और यहाँ पे यूजर्स में हम लोग अपना अब बनाना शुरू करेंगे न्यू फाइल। इसे सेव करेंगे हम लोग।
पहले फाइल को हमें सेव करना है password reset dot H T M L से, तो password reset dot H T M L से मैं इसे सेव करूँगा और मैं इस कोड को इसमें पेस्ट कर दूंगा। बेसिकली मैं कॉपी करूँगा इसको और मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। सेव करते हैं। देखिए यहाँ पे हम लोग एच टी एम एल फिर से लिख रहे हैं, ये हम लोग काम नहीं करेंगे अभी। अभी हम लोग बेसिकली एक्सटेंड करेंगे अपने base dot H T M L को। तो मैं लॉगिन से इसे कॉपी कर लेता हूँ, लोड स्टैटिक मेन बॉडी, यहाँ से हम लोग इसे कॉपी करते हैं यहाँ पे, और बस हम लोग को फॉर्म रखना है। तो मैं इसे बॉडी से पहले मैं इस सबको पेस्ट कर देता हूँ। इसका इंडेंटेशन सही करते हैं हम लोग, कोई हार्ड काम नहीं है, मैंने अच्छे से समझा रखा है आपको। इंडेंटेशन थोड़ा गड़बड़ है, आपको मिलेगा तो सही मिलेगा। अब हम लोग एंड ब्लॉक को ऐड कर देंगे, इसको एंड ब्लॉक कर देंगे। मैं इसे कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगा और इसे लिख दूंगा end block, end block body में। तो ये हमने for password reset dot H T M L बनाया, इसी मैं कॉपी करूँगा और कंट्रोल एन करके कंट्रोल we करके सेव करूँगा। और दूसरा जो हम लोग को टेम्पलेट बनाना है password reset done dot H T M L से, यहाँ पे मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करूँगा और सेव करते हैं इसको। यहाँ पे हमने पी कैपिटल कर दिया, इसे मैं रीनेम करके पी को स्मॉल कर दूंगा, रीनेम और पी को मैं स्मॉल कर दूंगा, P. Password reset done dot H T M L. इसमें जो हम लोग का कोड है उसे मैं केवल फॉर्म टैग को मैं अब यहाँ से जिसकी ज़रूरत है उसी को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा बस। तो हम लोग को ज़रूरत है अभी बस इस एच वन और पैराग्राफ टैग की, तो मैं इस पैराग्राफ को टैग को कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे हम लोग पेस्ट कर देंगे इसको। इस ईमेल को हम लोग बेसिकली ये जो मैसेज है इसे हम लोग थोड़ा सा अच्छे से दिखाएंगे। तो मैं गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम खोल लेता हूँ, यहाँ पे थोड़ा बूटस्ट्रैप से देखते हैं कोई अच्छा डिजाइन मिल जाए। गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम मैंने ओपन किया, अलर्ट में आते हैं, वो एक अलर्ट टाइप का है कि हम मैसेज हमने मेल भेज दिया है तो मेल चेक करो। तो अलर्ट में देखते हैं ये वाला अलर्ट हमको सही लग रहा है, तो मैं इसी के कोड को कॉपी करूँगा, यहाँ से कॉपी करते हैं इसको और मैं इसको यहाँ पे पेस्ट करूँगा उसके कोड को। और बेसिकली यहाँ पे वेल डन जहाँ पे है वेल डन सही है वो उसको हटाते हैं। और पैराग्राफ टैग में मैं इस पैराग्राफ टैग को पेस्ट कर दूंगा। तो मैं इसे कंट्रोल एक्स करता हूँ और इसे पैराग्राफ टैग में यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ओके, इसको हम लोग चेक योर ईमेल को यहाँ पे न प्रिंट करके एक बार हम लोग टेस्ट कर लेंगे पहले डिजाइन कैसा बना है। अभी हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, आपको देखना है, ये बिल्कुल डिजाइनिंग है बेसिकली। इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। ओके, तो हमने ये एक अलर्ट इसमें ऐड किया। उसके बाद हम लोग को एक और टेम्पलेट बनाना है, कंट्रोल एन करेंगे न्यू, फिर मैं कंट्रोल we करूँगा, सॉरी यहाँ से मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। ओके, और इसे भी सेव करेंगे हम लोग। इसको किस फाइल से सेव करना है, मैं अपने आता हूँ इस टेम्पलेट में password reset confirm dot H T M L से।
पेस्ट करके सेव करते हैं। इसमें हम लोगों को क्या चाहिए, एक फॉर्म बेसिकली क्रिएट करना है, तो हम लोग इसे कॉपी कर लेते हैं। एच वन से मैं कॉपी करना शुरू कर रहा हूँ और फॉर्म तक इसे कॉपी कर रहा हूँ और मैं इसके अंदर ये बॉडी टैग में इसे पेस्ट कर दूंगा। इंडेंटेशन थोड़ा सही कर दूंगा। हमने फॉर्म को ऐड किया, C S R F token सही है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद एक हम लोग को और बनाना है पासवर्ड रीसेट कंप्लीट। तो मैं इसे कंट्रोल एन फिर से करूंगा, यहाँ पे कंट्रोल सेव करते हैं, password reset complete dot H T M L से, तो मैं इसे पेस्ट करूंगा और सेव करूंगा। इसको मैं कॉपी करूंगा, बेसिकली इसे डन वाले को मैं कॉपी करूंगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। और इसमें जो मैसेज हम लोग को प्रिंट करना है, password reset complete basically print करना है और लॉगिन। तो मैं इसी को कॉपी करता हूँ एच वन से लेके एंकर टैग तक, और मैं क्या करूँगा बेसिकली अभी कि यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा इसको, और जो एंकर टैग है एंकर टैग को मैं कंट्रोल एक्स करूँगा और यहाँ पे चेक योर ईमेल के जगह मैं उसको लिख दूंगा, थोड़ा सा डिजाइन सही लगेगा। और यहाँ पे मैं लॉगिन का यूआरएल दे दूंगा, तो यहाँ पे यूआरएल लॉगिन, लॉगिन का यूआरएल मैंने दे दिया। तो हमने बेसिकली यहाँ पे पासवर्ड रीसेट को बनाया। देखिए password reset dot H T M L सभी टेम्पलेट्स को हमने यहाँ पे क्रिएट किया। हमने यहाँ पे अपने U R Ls dot P Y में सबको ऐड किया है। यहाँ तक हम लोग का ये काम कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे कि अपने login dot H T M L को खोलेंगे। Login dot H T M L को मैं यहाँ से ओपन करता हूँ और यहाँ पे जहाँ पे ऑलरेडी हैव अकाउंट को जगह पे हम लोग लिखे हैं Forgot Password. यहाँ पे हम लोग फॉरगेटन पासवर्ड लिखते हैं और एंकर टैग को हम लोग क्या करते हैं कि पूरे में लगा देते हैं एंकर टैग को। तो हम लोग इस फॉरगेटन पासवर्ड को यहाँ से कंट्रोल एक्स करते हैं और ये साइन अप की जगह पे इसको हम लोग पेस्ट करते हैं। और यहाँ पे इस साइन अप है, यहाँ पे हम लोग Forgot Password का नाम देना है। तो आते हैं अपने U R L dot P Y में, Forgot Password पे हम लोग पासवर्ड रीसेट पे भेजना है, तो यहाँ पे लिख देंगे पासवर्ड रीसेट का यू आर एल। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पासवर्ड रीसेट का मैं यू आर एल दे दूंगा। कंट्रोल सेव करते हैं और आते हैं अपने इसमें रिफ्रेश करते हैं इसको एक बार। एक सेकेंड, यहाँ पे इनवैलिड सिंटेक्स का एरर आ रहा है, देखते हैं क्यों। आते हैं अपने U R L dot P Y में, U R L dot P Y में एरर दे रहा है। यहाँ पे एरर क्रिएट हो रहा है, तो हम इसे अलग अलग करके देखते हैं। मैं इसे न्यू लाइन में भेजता हूँ, शायद हम लोग को एरर दिख जाए। यहाँ पे मैंने सबको अलग अलग किया, तो यहाँ पे ये पासवर्ड रीसेट स्लैश इसमें व्यूज को हम लोग password reset view dot as view template name is equal to user slash password reset dot H T M L. यहाँ पर तो सही ही है सब कुछ, फिर ये एरर क्यों दे रहा है? सॉरी, ओ हम लोग यहाँ पे कॉमा नहीं लगाए हैं, हम लोग कभी से परेशान हैं, लेकिन ये कॉमा हम भूल गए थे यहाँ से। कोई सेव करते हैं, अब सही हो गया एरर हम लोग का। ओके, हम लोग कॉमा भूल गए, तो देखिए कॉमा की वजह से हम परेशान थे। तो एक कॉमा कितना परेशान कर सकता है आप समझ सकते हैं। तो ध्यान से हम लोग को कोड लिखना है। अभी हमने ये किया, अब आते हैं अपने इसको रिफ्रेश करते हैं फिर से।
Login Page पे हैं हम लोग, यहाँ पे Forgot Password का ऑप्शन आ गया। इस पर अगर हम लोग क्लिक करते हैं तो देखिए पासवर्ड रिसेट भेज दिया, लेकिन डिज़ाइन इसका बहुत ही ज़्यादा गंदा है। क्यों, देख लेते हैं भाई डिज़ाइन इतना ख़राब क्यों आ रहा है। क्योंकि हमने फॉर्म में क्रिस्पी फॉर्म को अप्लाई नहीं किया है। देखिए यहाँ पे जो फॉर्म है, यहाँ पे अगर हम लोग क्रिस्पी फॉर्म को अप्लाई कर दें, फॉर्म, और यहाँ पे लिख दें क्रिस्पी, और सबसे पहले तो हमें क्रिस्पी फॉर्म को लोड करना होगा, तो यहाँ पे लोड कर लेंगे। तो मैं Login Page से ही बिल्कुल कॉपी कर लेता हूँ उसको, login dot H T M L, और मैं यहाँ पे इसको क्रिस्पी फॉर्म को यहाँ पे मैं लोड करूँगा, लोड क्रिस्पी फॉर्म टैग्स, और यहाँ पे फॉर्म क्रिस्पी। उसके बाद एक और हमने फॉर्म बनाया है यहाँ पे, यहाँ पे भी मैं इसको लोड करूँगा क्रिस्पी फॉर्म को, यहाँ पे मैंने लोड किया, और यहाँ पे हम लोग फिर से क्रिस्पी फॉर्म को ऐड कर दें। अब मैं इसे रिफ्रेश करूँगा अगर, तो देखिए हम लोग का ये अब सही दिख रहा है, लेकिन इतना बड़ा दिख रहा है, गड़बड़ है, उसको भी सही करते हैं, कोई दिक्कत का बात नहीं है। तो उसको सही करने के लिए फिर मैं यहीं Login Page से ही कॉपी कर लेता हूँ। इतना कोड है ऊपर वाला, ये डिजाइनिंग का बेसिकली काम है, आप लोग आसानी से कर सकते हैं, मुझे भरोसा है इस बात का। हमने यहाँ पे एक रो टैग ऐड किया है, इसको मैं पीछे लाता हूँ। इंडेंटेशन सही रखना चाहिए, इससे क्या होता है कि आपको कोड समझ में आता है। तो इसको ये इसके अंदर है तो मैं इसे ऐसे कर दूंगा, और यहाँ पे एक डिव क्लोज जो कि यहाँ पे होगा। उसके बाद हम लोग एक और डिव एम डी को यहाँ पे ऐड करेंगे। इससे क्या हुआ कि ये सेंटर में आ जाएगा, एक जुगाड़ ही समझ सकते हैं यहाँ पे। फिर मैं इसको कॉपी करूँगा, हर अपने Forgot Password के टेम्पलेट में ऐड कर दूंगा, जैसे कि हम लोग यहाँ पे, तो यहाँ पे भी इसको ऐड करेंगे। मैं पेस्ट करूँगा इसको, मैं जल्दी से हर जगह ऐड कर देता हूँ। आते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं। ये कुछ ज़्यादा इधर आ गया, क्या गड़बड़ी किया है हमने, देख लेते हैं एक बार। सॉरी, यहाँ पे डिव एम डी हमको फोर करना है और यहाँ पे भी हमको फोर करना है। हर जगह मैं ये कर देता हूँ अप्लाई। देखिए अब बेसिकली हम लोग का सेंटर में आ चुका है। अब बटन को करना है तो बटन में एक क्लास अप्लाई कर देंगे, जहाँ जहाँ हम लोग का बटन है तो Login Page पे देखेंगे जो हम लोग का क्लास अप्लाई है बटन के लिए, उसी क्लास को वहाँ पे भी अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे क्लास बी टी एन और मेन बी टी एन है, तो मैं इस क्लास को कॉपी करूँगा और हर के क्लास में ऐड कर दूंगा। बटन यहाँ पे है, यहाँ पे class paste B T N main B T N, इसमें कोई बटन नहीं है। यहाँ पे फिर एक बटन है, यहाँ पे फिर मैं एक क्लास पेस्ट करूँगा B T N and main B T N. हमने यहाँ पे बेसिकली अपना Forgot Password का काम जो है यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं हम लोग। देखिए अब आ चुका है, बहुत अच्छा दिख रहा है। और यहाँ पे हम लोग अपना ईमेल डालेंगे और अपना काम आगे करेंगे। तो सबसे पहले हम एक अकाउंट बना लेते हैं। यहाँ पे एक रैंडम अपने मैं ईमेल से अकाउंट बना लेता हूँ, CodinGunda at the rate Gmail dot com. अब साइन अप पे क्लिक करते हैं पासवर्ड डालने के बाद अकाउंट हम लोग का बन चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, Forgot Password पे क्लिक करते हैं। मैं इस ईमेल को कॉपी कर लेता हूँ, Forgot Password पे क्लिक करते हैं और मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और रीसेट पासवर्ड पे क्लिक करते हैं।
देखिए हम लोग यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ कर रहे हैं। ओ, हम लोग यहाँ पे मेथड नहीं डिफाइन कर रहे हैं, हम लोग को मेथड यहाँ पे पोस्ट करना है। ये सब चीज़ें हम लोग को ध्यान में रखनी चाहिए। मेथड यहाँ पे पोस्ट कर देंगे, ऐसे ही हम लोग मेथड वहाँ पे भी अप्लाई करेंगे इस फॉर्म में भी। यहाँ पे मैं मेथड पोस्ट कर दूंगा और फिर से इसे रिफ्रेश करके देखते हैं अब काम कर रहा है कि नहीं हम लोग का फॉर्म। सॉरी, यहाँ पे मैं CodinGunda at gmail dot com पे क्लिक करते हैं रीसेट पासवर्ड पे। देखिए यहाँ पे एक मैसेज आ गया, well done and email has been send with instruction to reset your password. मैं अपना ईमेल चेक करता हूँ। देखिए हम लोग को यहाँ पे एक ईमेल मिल चुका है। देखिए यहाँ पे एक ईमेल मिल चुका है, you receive email because you request to reset your password. यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक करके हम लोग रिक्वेस्ट पासवर्ड कर सकते हैं, ये बोल रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए न्यू पासवर्ड आ गया। अगर हम लोग पासवर्ड अपना नया डालें तो ये पासवर्ड हम लोग का चेंज आएगा। Well done, password reset complete. Login पे क्लिक करेंगे तो हम लोग लॉगिन वाले यूआरएल पे आ जाएंगे और हम लोग यहाँ से लॉगिन बेसिकली कर सकते हैं। लेकिन समस्या ये नहीं है, समस्या ये है कि हम लोग यहाँ पे जब साइन अप पे क्लिक करते हैं, अभी यहाँ पे हम साइन अप पे कुछ भी ईमेल डाल रहे हैं, अकाउंट बन जा रहा है। तो हम लोगों को ऑथेंटिकेशन लगाना है कि ईमेल भेजो भाई, OTP हम लोगों को भेजना है रजिस्ट्रेशन के टाइम की, जैसे ही वो रजिस्ट्रेशन करे तो OTP भेजे। तो सबसे पहले तो जब वो रजिस्ट्रेशन करे तो डेटा सेव हो, लेकिन वो यूजर रजिस्टर ना हो। जैसे कि देखिए, अगर मैं यहाँ पे अभी मैंने एक अकाउंट बनाया है, मैं एडमिन पैनल अपना खोल के दिखाता हूँ। मैं स्लैश एडमिन पे आता हूँ, स्लैश एडमिन, और मैं यहाँ पे लॉगिन करूँगा एडमिन एडमिन। देखिए अगर यूजर्स को मैं ओपन करता हूँ तो देखिए अभी हमने CodinGunda at Gmail dot com से बनाया है अकाउंट। मैं इसको अगर ओपन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे यूजर नेम CodinGunda है और यहाँ पे देखिए एक्टिव इज इक्वल टू यहाँ पे ट्रू बना हुआ है, टिक है। अगर ये एक्टिव इज इक्वल टू टिक है तो हम अपना यहाँ पे फिर से खोलते हैं one two seven login page पे आते हैं। मैं दोनों में अभी बेसिकली ये लॉगिन है तो मैं क्या करता हूँ, इनकॉग्निटो ब्राउजर खोलता हूँ और इसमें लॉगिन करता हूँ फिर से। अगर मैं इसमें अभी लॉगिन करूँ ऐसे CodinGunda at Gmail dot com से, तो CodinGunda at Gmail dot com और पासवर्ड डाल देता हूँ। और जैसे ही मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, सॉरी पासवर्ड गलती था, अब मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। हम लोग लॉगिन कर चुके हैं अपने उस अकाउंट से, CodinGunda at Gmail dot com के अकाउंट से। लेकिन अगर मैं आता हूँ इस अपने टैब में और यहाँ पे क्या करता हूँ कि मैं इस एक्टिव इज इक्वल टू को टिक अनटिक कर देता हूँ और सेव करता हूँ इसको। अभी देखिए यहाँ पे हम लोग लॉगिन है तभी यहाँ पे लॉग आउट का स्वयं बोला है। जैसे मैं इसे रिफ्रेश करूँगा देखिए अपने आप लॉग आउट हो गया। अगर हम लोग फिर से लॉगिन करने की भी कोशिश करें यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे मैं CodinGunda at gmail dot com को चूज करूँगा और यहाँ पे पासवर्ड डालता हूँ। जैसे ही मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, देखिए ये बोल रहा है कि please enter correct user name and password, मतलब कि हम लोगों को पासवर्ड सही डालना होगा, ये ऐसा बोल रहा है, जबकि हालांकि मैं पासवर्ड सही डाल रहा हूँ, मतलब हम लोग का जो अकाउंट है वो एक्टिव नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहीं पे एक लॉजिक पैदा होता है कि जब यूजर यहाँ पे रजिस्टर करेगा, मैं अब इस इनकॉग्निटो ब्राउजर को काट देता हूँ बेसिकली, यहाँ पे जब यूजर रजिस्टर करेगा खुद को, जस्ट सेकेंड मैं लॉग आउट करता हूँ एडमिन पैनल से, अगर यहाँ पे अपना यूजर रजिस्टर करेगा खुद को यहाँ पे, तो जब वो यूजर रजिस्टर करेगा अपने आप को, तो हम लोग क्या करेंगे, एक्टिवेशन को अभी फॉल्स करके रखेंगे। इस जो एक्टिवेशन वहाँ पे था उसको हम लोग फॉल्स करके रखेंगे। जब OTP verify हो जाएगा, जब OTP मैच कर जाएगा दोनों OTP जो ईमेल पे भेजे हैं जो हमारे पास है, तो हम लोग उसे ट्रू कर देंगे, मतलब उसे ऑथेंटिकेट कर देंगे। तो वो कैसे करें, तो सबसे पहले आते हैं अपने हम कोड में और इन सभी को मैं काट देता हूँ अभी पासवर्ड रीसेट HTML files को, इसकी अभी कोई ज़रूरत नहीं है। और हम लोग अपना ओपन करते हैं यूजर्स में views डॉट पी वाई को। हम लोग देखिए यहाँ पे साइनअप में क्या किए हैं, अगर फॉर्म वैलिड हो तो हम लोग यूजर को यूजर क्रिएट किए हैं, फॉर्म डॉट सेव किए हैं, फिर यूजर नेम से इसे रिट्रीव भी किए हैं, ईमेल को यूजर नेम किए हैं, मतलब बहुत सारा चीज़ हमने यहाँ पे काम किया, फिर यूजर डॉट सेव किया। इससे पहले हम लोग क्या करेंगे, user dot is active is underscore active is equal to हम लोग फॉल्स कर देंगे। फॉल्स मतलब एक्टिव जो वहाँ पे एक्टिव पे टिक आ रहा था वो अब फॉल्स हो जाएगा। Is active is equal to false मतलब वो अब बाय डिफॉल्ट फॉल्स रहेगा। तो अभी क्या होगा कि यूजर जब सेव होगा, सेव होगा इसमें, तो उसका जो एक्टिवेशन हो, वो एक्टिव जो मैंने अभी आपको दिखाया है वो अब फॉल्स होगा, मतलब कि अभी वो लॉगिन करने के काबिल नहीं होगा, वो लॉगिन नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि अभी हम लोग OTP भेजेंगे उससे। तो अब यहाँ पे हमने फॉल्स करके यूजर को तो सेव कर दिया, अब हम लोग को क्या करना है, OTP भेजना है। तो OTP भेजने के लिए क्या करें हम, OTP भेजने के लिए सबसे पहले तो हम लोग को OTP क्रिएट करना होगा। तो हम लोग रैंडम फंक्शन से, जो python पढ़े हैं वो रैंडम फंक्शन जानते हैं, तो रैंडम फंक्शन से हम लोग OTP बनाएंगे। तो मैं पहले रैंडम फंक्शन को इंपोर्ट करता हूं, तो फ्रॉम, सॉरी फ्रॉम नहीं, इंपोर्ट रैंडम डायरेक्ट, क्योंकि python का लाइब्रेरी है, इंपोर्ट रैंडम। हमने रैंडम फंक्शन को यहाँ पे इंपोर्ट किया। अब हम लोग को OTP यहाँ पे बनाना है, तो मैं लिखूंगा OTP U S R O T P, U S R underscore O T P नाम का मैं वेरिएबल बना रहा हूँ। O T P is equal to random dot rand int, integer O T P बनाना है, रैंड इंट मतलब इंटीजर OTP बनाना है, और हमको 6 डिजिट का OTP बनाना है, मतलब दस लाख सॉरी एक लाख और नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे के बीच में कोई भी नंबर, एक रैंडम नंबर उठा के हम लोग को OTP ये क्रिएट करके भेज देगा। तो एक लाख छः छः डिजिट का बेसिकली हम लोग OTP यहाँ पे बना रहे हैं, इसका लॉजिक यही है। तो सबसे पहले ही हम लोग यहाँ पे OTP तो क्रिएट होगा, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन हम लोग अपना OTP को डेटाबेस में स्टोर भी करेंगे तभी हम लोग मैच करेंगे उससे। तो हम लोग एक मॉडल क्रिएट कर लेते हैं OTP के लिए। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले तो यूजर से उसका कनेक्शन बनाएंगे, तो हम लोग लिखेंगे from Django dot Contrib dot auth dot models dot models import user. हम लोग यहाँ से यूजर को इंपोर्ट कर लेंगे। यूजर को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया। अब हम लोग बनाएंगे एक मॉडल क्लास, इसका नाम देते हैं user OTP. User OTP, user OTP नाम से मैंने क्लास बनाया। इसमें लिखते हैं models dot sorry models dot model, models dot model को मैंने यहाँ पे इनहेरिट किया, ये तो आपको पता ही होगा। तो इसमें जो पहला आर्गुमेंट होगा वो यूजर होगा, तो user is equal to U S E R, user is equal to models dot dot foreign key, foreign key, इसका फॉरेन की कनेक्शन करेंगे यूजर टेबल से, user on delete is equal to cascade कर देंगे, on delete models dot cascade, models dot cascade मतलब जब मॉडल यूजर डिलीट होगा तो ये भी डिलीट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग टाइम को भी कैप्चर करेंगे कि कब ये OTP send किया गया है। तो यहाँ पे लिखूंगा time stamp, time underscore S T कर देते हैं, is equal to models dot date time field, models dot date time field auto now is equal to true करेंगे क्योंकि अपने से ये टाइम ले लेगा, करेंट टाइम अपने से लेगा और सेव भी कर लेगा। उसके बाद हम लोग OTP को स्टोर करेंगे, तो OTP is equal to models dot small integer field इसे रखते हैं, स्मॉल इंटीजर फील्ड। और बस अभी हम लोग अपना माइग्रेशन करते हैं, माइग्रेशन बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे बंद करूंगा, देखते हैं सर्वर चल रहा है कि नहीं, कोई एरर होगा तो सर्वर नहीं चलेगा। यहाँ पे मॉडल is not define बोल रहा है, क्यों देख लेते हैं। सॉरी, यहाँ पे मॉडल हमने Models लिखना है हम लोग को, Models डॉट फॉरेन की हमने ये गड़बड़ी किया है। देखिए सर्वर चल रहा है, मतलब कोई कोई गड़बड़ी नहीं है यहाँ पे। मैं इसे सर्वर को बंद करूंगा और यहाँ पे मैं python manage dot P Y make migration apply करूंगा। मेक माइग्रेशंस, माइग्रेशन हम लोग का क्रिएट हो गया। अब हम लोग माइग्रेट कर देंगे, तो मैं यहाँ पे माइग्रेट कमांड यूज करता हूँ। हम लोग का माइग्रेशन यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब हम लोग अपना सर्वर फिर से चालू करते हैं। सर्वर हमने चालू किया और हम लोग इसको इंपोर्ट करते हैं सबसे पहले अपने व्यूज में। तो यहाँ पे सॉरी व्यू में आते हैं, फ्रॉम डॉट Models इंपोर्ट, इसको हम लोग यूजर OTP को यहाँ पे हम लोग इंपोर्ट किए। हम लोग यहाँ पे जब साइन अप कर रहे हैं, name is equal to OTP हमने यहाँ पे जनरेट किया, user OTP is equal to random dot rand int, एक OTP हम लोग को मिल जाएगा और हम लोग इसको इसमें सेव करेंगे। तो लिखेंगे user OTP, user OTP dot objects dot create, और क्रिएट करेंगे हम लोग क्या, इसमें सबसे पहले user is equal to U S E R, user is equal to U S R, हम लोग का यू एस आर वेरिएबल में यहाँ पे यू एस आर वेरिएबल में हम लोग का यूजर है, तो user is equal to U S R कर देंगे, कॉमा और OTP हम लोग को देना होगा, O T P is equal to U S R O T P, इस वेरिएबल को OTP हम लोग इसमें डाल देंगे। अब हम लोग का एक ऑब्जेक्ट वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। ठीक, अब हम लोगों को मैसेज जो भेजना है अपने यूज़र को मैसेज जो भेजना है, जो ईमेल पे हम लोग को मेल करना है, उस मेल का मैसेज क्या होगा उसको हम लोग यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो मैं मैसेज इज इक्वल टू एक वेरिएबल बना लेता हूँ जिसमें मैसेज होगा हम लोग का, और मैसेज में मैं क्या पास करना चाहूँगा, तो मैं एक एफ स्ट्रिंग ले लेता हूँ। बेसिकली यहाँ पे एफ स्ट्रिंग मैं लिखूँगा हेलो और उसका नेम डालते हैं यहाँ पे। तो मैं नेम के लिए U U S R dot first name hello, मान लीजिए वो नाम डालता है अपना आशीष, तो hello Ashish comma back slash N line change करते हैं हम लोग। उसके बाद लिखते हैं योर OTP इज, और हम लोग यहाँ पे OTP पास कर देते हैं। तो मैं OTP में यूजर OTP है U S R O T P, तो यूजर OTP, फिर बैक स्लैश एन करते हैं और नीचे हम लोग थैंक्स लिख देते हैं, थैंक्स, और हमने सेमीकोलन। बस इतना ही मैसेज में हम लोग देंगे, मैसेज में ज़्यादा कुछ नहीं देंगे। अब बारी आता है हम लोगों को मैसेज को सेंड करने का, मेल को सेंड करने का। तो सबसे पहले मेल को सेंड करने के लिए हम लोग इंपोर्ट करेंगे सेंड मेल लाइब्रेरी को Django core dot mail से। तो इंपोर्ट करते हैं सबसे पहले उसको, तो लिखेंगे from, from Django dot core dot mail import send underscore mail. Send mail को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया और हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सेंड मेल से, सेंड मेल फंक्शन से हम लोग मेल को सेंड करेंगे। तो सेंड मेल यह एक फंक्शन है, एक, एक मेथड है जिसका पहला आर्गुमेंट होता है आपका सब्जेक्ट क्या होगा, जो आप मेल भेज रहे हैं उसका सब्जेक्ट क्या होगा। तो मैं इस मेल का सब्जेक्ट लिखूंगा welcome to I T scorer verify your O T, verify your email. यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग verify your email. तो मैं लिख देता हूँ verify your email. हम लोग verify your email, sorry यहाँ पे verify your email हम लोग का सब्जेक्ट ये हो गया। दूसरा जो आर्गुमेंट इसमें पास होता है वो होता है मैसेज। तो हम लोग मैसेज में क्या पास करेंगे, ये मैसेज हमने एक मैसेज नाम का वेरिएबल बनाया है जो मैसेज को रख रहा है यहाँ पे देखिए इसको। तो हम लोग मैसेज में मैसेज को पास करेंगे। पहला आर्गुमेंट इसका सब्जेक्ट है, दूसरा आर्गुमेंट मैसेज है, और तीसरा आर्गुमेंट में हम लोग उस ईमेल को डालेंगे जिससे हम लोग भेजने वाले हैं। तो हमने ईमेल को पहले ही अपने सेटिंग्स डॉट पी वाई में रजिस्टर कर रखा है। आपने अभी देखा मैंने कुछ देर पहले ही Forgot Password के लिए रजिस्टर किया। तो मैं सबसे पहले सेटिंग्स को यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा। तो लिखूंगा from Django dot conf import settings. हम लोग यहाँ से सेटिंग्स को इंपोर्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ से जो ये सेटिंग्स डॉट पी वाई है इसको इंपोर्ट कर रहे हैं। तो हमने सेटिंग्स डॉट सेटिंग्स को इंपोर्ट किया और यहाँ पे हम लोग अपने मेल को पास करेंगे। तो इसके लिए क्या लिखना होगा हम लोग को, सेटिंग्स डॉट और ये जो ईमेल होस्ट यूजर है इसको तो कॉपी करते हैं यहाँ से सेटिंग्स डॉट पी वाई से मैं कॉपी कर रहा हूँ ईमेल होस्ट यूजर, और यहाँ पे मैं settings dot email host user उस यूजर को मैं यहाँ पे पेस्ट कर चुका हूँ।
सेटिंग डॉट पी को काट देते हैं और इस यूजर्स को हमने यहाँ पे ला दिया। अब हम लोग को यहाँ पे एक लिस्ट ऑफ ईमेल देना होगा सभी जिस ईमेल पे हम लोग को इसे सेंड करना है अगला आर्गुमेंट में। तो हम लोग अगला आर्गुमेंट में यूजर का ईमेल देंगे तो लिखेंगे U S R, U S R dot email, user का ईमेल डालेंगे। और जो आखिरी आर्गुमेंट है fail silently is equal to false करेंगे, साइलेंटली फेल ना हो इसलिए, तो fail underscore fail silently is equal to हम लोग कर देंगे फॉल्स। अब हम लोग यहाँ पे एक मेल हम लोग सेंड कर चुके हैं OTP वाला, हम लोग का मेल यहाँ पे जा चुका है। अब हम लोग यहाँ पे मैसेज नहीं भेजेंगे, इस मैसेज को अभी हम लोग यहाँ पे कमेंट कर देते हैं। ये सब काम हम लोग अभी नहीं करेंगे क्योंकि अभी हम लोग का अकाउंट क्रिएट हुआ ही नहीं है प्रॉपरली, तो हम लोग कैसे भेज दें कि हाँ आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे रिटर्न करेंगे, रिटर्न रेंडर। अब हम लोग क्या करते हैं कि अलग अलग टेम्पलेट नहीं बनाते, जैसे कि अब हम लोग को OTP को verify करवाना होगा। यहाँ पे हम लोग OTP अपने डेटाबेस में भी सेंड सेव कर चुके हैं और OTP उसे भेज भी चुके हैं यहाँ से मेल से। अब हम लोग को बस OTP को चेक करवाना है, तो एक हमारे पास ऑप्शन है कि हम लोग एक नया फिर से टेम्पलेट बनाए, इस पर OTP हम लोग चेक करेंगे। लेकिन नहीं, अब हम लोग क्या करेंगे, इसी template sign up dot H T M L पे ही इसको हम लोग चेक कर लेंगे, अपने OTP को चेक कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ और देखिए यहाँ पे फॉर्म तो एक हम लोग फॉर्म भेज ही रहे हैं। खैर हम लोग इस फॉर्म को अब यहाँ पे नहीं भेजेंगे, यहाँ पे हम लोग फॉर्म तब भेजते जब हम लोग को फॉर्म की जरूरत होगी। अब हम लोग फॉर्म नहीं, अब हम लोग यहाँ पे OTP भेजेंगे, OTP, और यहाँ पे OTP में OTP नहीं, OTP is equal to true, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, हम लोग sign up dot H T M L पे ही वैल्यू को भेजेंगे, लेकिन क्या करेंगे, OTP को ट्रू करके भेजेंगे, मतलब उसको बताएंगे कि ये अब यूजर नेम और पासवर्ड ये सब साइन अप वाइन अप के लिए नहीं लेगा, अब ये OTP लेगा। तो अब हम लोग आते हैं अपने sign up dot H T M L को यहाँ पे खोलते हैं। आपको अगर नहीं समझ आ रहा है तो अभी कुछ देर में आपको समझ में आ जाएगा। देखिए sign up dot H T M L हम लोग क्या कर रहे हैं, एक फॉर्म बना रहे हैं यहाँ पे, उस फॉर्म में हम लोग ले रहे हैं सभी चीज़ों का इनपुट, जैसे कि रजिस्टर नाउ, और यहाँ पे हमने फॉर्म को बेसिकली ओपन किया है। यहाँ पे जो भी हम लोग साइन अप करते हैं, यहाँ पे अगर आते हैं यहाँ पे साइन अप पे तो फुल नेम, ईमेल उमेल सब आ रहा है। लेकिन जब हम लोग को OTP अपना रखना है तो हम लोग क्या करेंगे, अब OTP को यहाँ पे करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक हम लोग इफ स्टेटमेंट लगाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं इफ OTP, OTP मतलब देखिए यहाँ से हम लोग OTP को ट्रू किए हैं, मतलब यहाँ पे हम लोग OTP पास कर रहे हैं पैरामीटर में, तो यहीं पे यह चेक करा है कि अगर OTP पैरामीटर में ट्रू पास हो रहा है तो, तो हमको क्या करना है, हमको यहाँ पे अभी मैं कुछ नहीं करूँगा, एल्स पार्ट में हमको क्या करना है, अगर OTP पास नहीं हो रहा है तो हम लोग को ये फॉर्म दिखाना है। मैं आपको अभी फिर से एक बार समझाऊंगा, चिंता करने का कोई बात नहीं है। अब यहाँ पे हम लोग एंड इफ कर देते हैं, एंड इफ. देखिए मैं यहाँ पे बेसिकली कर क्या रहा हूँ, मैं सिंपली यही कर रहा हूँ कि अगर यहाँ पे OTP मांग रहा है तो हम लोग एक अलग अपना फॉर्म बनाएंगे, फॉर्म यहाँ पे लिखेंगे हम लोग method is equal to is equal to post. वही हम लोग का सिंपली वही काम होगा। इन्हीं सभी फॉर्म को मैं कॉपी करता हूँ इस शुरुआत के लिए, मैं इसे कॉपी करता हूँ इस फॉर्म टैग को। यहाँ पे इसमें हम लोग को जो फॉर्म नहीं आ रहा है तो फॉर्म को हम लोग को नहीं दिखाना है, समझिए बात को। हमने यहाँ पे फॉर्म दिखाया, यहाँ पे साइन अप में फॉर्म दिखाया, क्यों? क्योंकि जब अगर नहीं होगा, यहाँ पे आते हैं व्यू डॉट पी वाई में, नहीं होगा तो यहाँ पे एक फॉर्म हम लोग पास करेंगे। लेकिन अभी हम लोग फॉर्म यहाँ पे जब OTP भेज रहे हैं तो फॉर्म नहीं, O T P equal to true भेज रहे हैं, ठीक। तो उस समय हम लोग फॉर्म को यहाँ पे, यहाँ पे तो फॉर्म दिखाएं, लेकिन यहाँ पे हम लोग फॉर्म नहीं दिखाएंगे, यहाँ पे हम लोग अपना एक अलग फॉर्म बनाएंगे। तो उस फॉर्म को हम लोग सबसे पहले बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले बूट स्टेप से ही एक फॉर्म इनपुट बॉक्स को कॉपी करूँगा। इनपुट ग्रुप पे जाते हैं और मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, मैं इसे पेस्ट करता हूँ यहाँ पे, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ O T P, O T P, और यहाँ पे रजिस्टर नहीं ना, रजिस्टर नाउ की जगह लिखते हैं इन verify और email कर देते हैं, verify और email. यहाँ पे email verify करेगा, OTP हम लोग इनपुट ले रहे हैं। यहाँ पे type is equal to text है, सही है जो भी है। यहाँ पे जो यूजर नेम लेवल ये सब हम लोग प्लेस होल्डर में लिखते हैं। यहाँ पे इंटर, इंटर योर OTP, यहाँ पे प्लेस होल्डर में हमने इंटर OTP लिखा है। यहाँ पे भी हम लोग OTP ही कर देते हैं। और यहाँ पे एक हम लोग पैरामीटर बनाएंगे नेम, जिससे कि हम लोग इसे बैकएंड में एक्सेस करेंगे। नेम इज इक्वल टू हम लोग लिख लेते हैं OTP ही लिख देते हैं, ठीक। नेम इज इक्वल टू हम लोग यहाँ पे OTP ही लिख देते हैं। फिर ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे साइन अप जहाँ पे फॉर्म है, साइन अप लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं verify, verify. लेकिन देखिए यहाँ पे ऑलरेडी हैव एन अकाउंट फलाना ढिमकाना जो दिख रहा है ये हम लोग को नहीं चाहिए। अब हम लोग यहाँ पे एक ऑप्शन डालेंगे रिसेंड OTP का, ठीक। तो मैं यहाँ पे बेसिकली एक इस ए के अंदर जहाँ पे हम लोग लॉगिन है यहीं पे बनाते हैं। यहाँ पे मैं एक आई टैग बनाता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ रिसेंड और आई टैग के बाहर लिखते हैं O T P, resend O T P। और इसको हम लोग एक आईडी देते हैं। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं अभी आपको कुछ देर में बताऊंगा। आईडी इज इक्वल टू मान लीजिए resend O T P mess, resend O T P mess, कुछ भी आप आईडी दे सकते हैं। मैं ये आईडी अभी इसका दे रहा हूँ रिसेंड की जगह। आपको पता चलेगा, अभी एक छोटा सा अपडेट है, आपको पता चल जाएगा तुरंत ही कि मैंने ये ऐसा क्यों किया है। तो हमने यहाँ पे ये किया, हम लोग का बेसिकली ये फॉर्म हमने यहाँ पे क्रिएट किया। तो अभी हम लोग को क्या करना है, OTP भेजा जाएगा। आते हैं फिर अपने व्यू डॉट पी वाई में। तो जब यहाँ पे आएगा साइन अप होगा, शुरुआत में क्या होगा, मैं इसे फिर से अभी वर्बली रन करके दिखाता हूँ, आपको समझ में आएगा, मुंह से रन कराता हूँ। पहली बार आएगा जब खुलेगा साइन अप फॉर्म तो मेथड इक्वल टू पोस्ट नहीं होगा क्योंकि पोस्ट रिक्वेस्ट नहीं मारा जाएगा।
पोस्ट रिक्वेस्ट नहीं मारा जाएगा तो ये form is equal to sign up form create होकर फॉर्म चला जाएगा। जब यहाँ पे फॉर्म आएगा और OTP इसमें नहीं गया है, कोई भी OTP नाम का आर्गुमेंट नहीं गया है, तो यहाँ पे साइन अप डॉट एच जब यहाँ पे चेक करेगा इफ OTP, तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि OTP नाम का कोई आर्गुमेंट पास नहीं हुआ है। तो ये फॉर्म क्रिएट ना होकर हम लोग का ये वाला फॉर्म क्रिएट होगा, जिसमें हम लोग का पूरा रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पे अवेलेबल है, आप देख पा रहे हैं। वहीं जब ये काम यहाँ पे फॉर्म क्रिएट होगा और request equal to post मारेगा, पोस्ट रिक्वेस्ट मारेगा, तो फॉर्म डॉट सेव करेगा, form dot is valid check करेगा, फॉर्म डॉट सेव करेगा OTP, फिर यहाँ पे फिर OTP जनरेट करेगा, OTP भेजेगा और फिर इसे OTP is equal to true करके सेंड करेगा। इस बार फॉर्म नहीं भेज रहा है, OTP is equal to true कर रहा है, तो फिर sign up dot H T M L पे रिडायरेक्ट होगा हम लोग का कमांड, और साइन अप डॉट एच पे यहाँ पे इस बार O T P is equal to true होगा, तो ये वाला फॉर्म हम लोग को वहाँ पे देखने को मिलेगा। अब हम लोग को क्या करना है, अब जब ये फिर से OTP इसमें इनपुट करेगा इस इनपुट बॉक्स में, तो ये फिर जब इस सबमिट बटन पे क्लिक करेगा तो ये फिर रिक्वेस्ट कहाँ जाएगा, फिर से रिक्वेस्ट हम लोग का यहीं पे आएगा, इसी साइन अप डॉट इसी साइन अप व्यू में। देखिए इसी वजह से हम लोग अलग अलग नहीं क्रिएट किए व्यू एच टी एम एल टेम्पलेट, और इसके बाद हम लोग अलग बनाते, अलग एक व्यू बना देते तो वो ज़्यादा लेंदी हो जाता और 50 व्यू एक ही काम के लिए सही नहीं है। तो अब देखिए जब यहाँ पे फिर से पोस्ट रिक्वेस्ट मारेगा तो अब क्या होगा कि अब फिर से यही फॉर्म क्रिएट होने लगेगा, लेकिन हम लोग को ये काम नहीं करना है। अब हम लोग को OTP वेरी verify करना है। तो सबसे पहले O T P is equal to, यहाँ पे माई OTP लिखते हैं, माई OTP चाहे गेट OTP, गेट OTP, मैं गेट OTP सही रहेगा, गेट OTP नाम का एक मैं वेरिएबल बनाऊंगा, is equal to request dot sorry request dot post dot get. क्यों मैंने पोस्ट डॉट के किया, क्योंकि पोस्ट रिक्वेस्ट से OTP आ रहा है और हम लोग उसका नाम क्या दिए हैं, OTP। देखिए यहाँ पे जो हम लोग का इनपुट बॉक्स है, sorry sign up dot H T M L जो इनपुट बॉक्स इसका नेम OTP है, तो इसको हम लोग यहाँ पे एक्सेस कर रहे हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पे एक बात आपको समझने वाली है कि जब यहाँ पे वैल्यू OTP में पास होगा, मतलब कि जब ये वाला फॉर्म सॉरी जब ये वाला फॉर्म दिखेगा और इसमें OTP डाल के यूजर सबमिट बटन पे क्लिक करेगा, तो OTP जब इसमें होगा, अवेलेबल होगा, तो इसमें OTP मान लीजिए रैंडमली कोई एक वैल्यू डालता है, यहाँ पे मैं OTP मान लीजिए वन टू कुछ भी था, ऐसे OTP था, ठीक, ये OTP इसमें आ जाएगा। अगर ये OTP नहीं होगा तो यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, वैल्यू नन आता है, नन। तो यहीं पे हम लोग अपना जुगाड़ लगा सकते हैं, अपना दिमाग लगा सकते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग एक इफ स्टेटमेंट यहाँ पे चेक करेंगे, चेक करेंगे कि OTP वो डाल के सबमिट कर रहा है कि या ऐसे ही नन आ जा रहा है। अगर नन आएगा तो आगे बढ़ जाएगा, इसमें नहीं आएगा। तो अगर हम लोग क्या करेंगे, इफ गेट OTP, If get OTP मतलब अगर OTP पास हो, OTP से कुछ आए, यहाँ पे नन आए मतलब कुछ नहीं, मतलब ये अगर डिफाइंड ही नहीं है OTP तो नन आएगा। तो अगर OTP नन हो तो इसमें नहीं जाएगा, लेकिन अगर OTP में कोई OTP आ रहा है कुछ भी, जैसे वन टू थ्री फोर कुछ भी डाल रहा है, तो इसके अंदर का काम होगा। अगर ये नहीं होगा तो एल्स पार्ट में हम लोग ये काम करेंगे, ये वाला काम। आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा होगा अच्छे से, अगर नहीं तो मैं फिर आगे आगे एक बार फिर से इसको समझाऊंगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है। तो हम लोग हम लोग यहाँ पे गेट OTP मतलब OTP हम लोग को मिल चुका है, लेकिन हमने यहाँ पे OTP भेजा, लेकिन हम लोग को पता नहीं चलेगा कि किस यूजर का OTP है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से यूजर को भी पास करेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक और इनपुट टैग बना देंगे, लेकिन उसका टाइप हिडन रखेंगे। यहाँ पे टाइप इज इक्वल टेक्स्ट है तो वहाँ पे हम लोग type is equal to hidden रखेंगे। तो मैं यहाँ पे एक और इनपुट बॉक्स बना देता हूँ, input type is equal to hidden, hidden और नेम इज इक्वल टू मैं यू एस आर कर देता हूँ। यू एस आर में इसका नेम डालता हूँ और इसका वैल्यू भी हम लोग डिफाइन करेंगे। अब समस्या आता है कि हम लोग वैल्यू कैसे डिफाइन करें, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे व्यूज डॉट पी वाई में, इसमें नहीं, ये अभी हम लोग इसको पास करते हैं, पास, अभी मैं पास लिख रहा हूँ, अगर OTP हो तो OTP वैलिडेशन इसके अंदर होगा, नहीं तो ये काम होगा। तो अब हम लोग इसे पास किया। अब हम लोग यहाँ पे जहाँ पे रिक्वेस्ट में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं OTP भेज रहे हैं, OTP इक्वल टू, इसके साथ एक और आर्गुमेंट भेजेंगे हम यूजर को। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा user, sorry U S R ही कर देते हैं, यू एस आर, और इसमें यू एस आर में हम लोग यू एस आर को भेज देंगे, यू एस आर को हम लोग भेज देंगे। यू एस आर को हमने यहाँ पे सेंड किया। तो अब हम लोग के पास यहाँ पे OTP के साथ साथ जब OTP आएगा हम लोगों के पास यहाँ पे OTP आएगा तो एक यू एस आर भी आएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, वैल्यू में इसका यूजर नेम डाल देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे U S R dot user name. तो इसमें क्या हुआ कि हम लोग का यूजर का यूजर नेम यहाँ पे पास होगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि जब हम लोग का यहाँ पे आते हैं व्यू डॉट पी में, जब OTP हो, OTP वो पास कर रहा है, OTP नन नहीं है, मतलब OTP वो इंटर करके दे रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, पता करेंगे कि यूजर कौन सा है। तो यहाँ पे लिखेंगे यू एस आर में, फिर से यहाँ पे यू एस आर नाम का एक वेरिएबल बना रहा हूँ, U S R is equal to request dot post dot get method, फिर से इसी का यूज करेंगे हम लोग। मैं इसे कॉपी करता हूँ, यहाँ पे request dot post dot get, यहाँ पे हम लोग यू एस आर लिखेंगे, यू एस आर। यहाँ पे हम लोग गेट यू एस आर इसका नाम देते हैं, get underscore U S R, get U S R is equal to U S R, इसमें यूजर नेम उसका आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, गेट यू एस आर में उसका यूजर नेम आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, यूजर का ऑब्जेक्ट इसे देखेंगे कि ये यूजर एग्जिस्ट करता है कि नहीं। पता चला कि कोई भी ऐसे ही डाल डाल के भेज रहा है, कोई मान लीजिए जावा स्क्रिप्ट से ही डायरेक्ट हम लोग के इसी पेज पे रिक्वेस्ट भेज रहा है और यूजर नेम भी डाल रहा है और गलत डाल रहा है, हम बार बार ईमेल से चेक कर रहे हैं, सेंड कर रहे हैं। तो इससे पहले हम लोग चेक कर लेंगे कि ये क्या ये यूजर एग्जिस्ट करता है हमारे ये इस डेटाबेस में हमारे यूजर टेबल में ये यूजर एग्जिस्ट करता है। अगर ये एग्जिस्ट करता भी है तो क्या इसका एक्टिव फॉल्स है। देखिए जब एक्टिव उसका फॉल्स होगा तभी हम लोग OTP भेजेंगे, अगर एक्टिव ट्रू है तो हम लोग OTP नहीं भेजेंगे। क्यों भेजेंगे OTP जब वो एक्टिव यूजर है ही तो नहीं भेजेंगे। तो हम लोग दो चीज़ चेक करेंगे, क्या वो यूजर हम लोग के डेटाबेस में है, और अगर वो है तो क्या वो उसका is active is equal to false है, यही हम लोग को चेक करना है यहाँ पे। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पहले बनाते हैं U S R is equal to user dot object dot get objects dot get, और यहाँ पे हम लिख देंगे user name is equal to get user get U S R. अब हम लोग चेक करेंगे if U S R dot is, अगर एक्टिव नहीं हो तो लिखेंगे if not U S R dot is active, तो इज अंडर स्कोर एक्टिव, अगर ये sorry is underscore active, अगर यूजर एक्टिव ना हो तो। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे कि OTP वो जो भेज रहा है हमको वो OTP क्या सही है, जो हमारा OTP हमारे डेटाबेस में सेव है वो OTP सही है। देखिए हमारे डेटाबेस में फॉरेन की लगाए हैं यहाँ पे, तो मल्टीपल OTP एक ही यूजर का हो सकता है, रिसेंड रिसेंड कर करके मल्टीपल OTP यहाँ पे डाल देगा। तो हम लोग को सबसे लेटेस्ट वाला जो OTP गया है उसको चेक करना है, ठीक। तो हम लोग चेक करेंगे यहाँ पे इफ स्टेटमेंट लगा के, इफ इफ चूंकि हम लोग का OTP इंटीजर टाइप है तो हम लोग क्या करेंगे, इसे इंटीजर में बदल देंगे अपना गेट OTP के। तो यहाँ if int of get OTP is equal to equal to equal to equal to user OTP dot objects dot date dot objects dot filter, filter command लगाएंगे फिल्टर, और हम लोग user name user is equal to U S R, user is equal to U S R pass करेंगे। और इसका सबसे लेटेस्ट चाहिए तो डॉट लास्ट, डॉट लास्ट में सबसे डॉट लास्ट फंक्शन से सबसे लेटेस्ट वाला जो ऐड हुआ है वो दिखेगा, डॉट लास्ट और डॉट इसका OTP से हमको चेक करना है। तो OTP देखिए समझिए, जो OTP user भेजा है वो इंटीजर में हमने उसे कन्वर्ट किया और फिर user OTP dot object dot filter हमने फिल्टर किया और यूजर OTP मतलब जो इसका जितना भी यूजर इस यूजर है जो यूजर OTP के verify कर रहा है उस सबका यूजर OTP यहाँ पे आ जाएगा और उसमें सबसे लेटेस्ट तो हमने लास्ट सबसे जो लास्ट इनपुट है उसे हमने कॉल किया और उसका OTP इससे मैच किए। अगर ये मैच कर रहा है तो, तो हम लोग क्या करेंगे कि ये जो यहाँ पे हम लोग काम करते थे, यहाँ पे जो हमने इसे कमेंट कर दिया है इसको हम लोग वहाँ पे अब लेके चलेंगे। मैं इसे कंट्रोल एक्स करता हूँ और यहाँ पे आके मैं इसे पेस्ट कर दूंगा, यहाँ पे कंट्रोल we. अब समझिए यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे मैसेज डॉट सक्सेस, सक्सेस हुआ, request account is created for user name, मतलब जब OTP वैलिड हो तो अकाउंट क्रिएट हो चुका है और हम लोग Login Page से रिडायरेक्ट कर देंगे। अगर ये गलती हो मतलब मैच न करे एल्स, इसके एल्स पार्ट में, तो हम लोग क्या करेंगे, फिर एक मैसेज भेजेंगे, कंट्रोल भी मैसेज भेजेंगे, लेकिन यूजर मैसेज डॉट सक्सेस नहीं, मैसेज डॉट एरर होगा ये मैसेज। देखिए मैसेज बेसिकली मैसेजेस जो है मैं अभी बता देता हूँ आपको यहीं पे एक शब्दों में। मैसेज जो होता है पांच प्रकार का मैसेज होता है। देखिए यहाँ पे हैशटैग मैसेजेस, ये कितने प्रकार का होता है, ये पांच प्रकार का होता है। मैं यहाँ पे comment, multi line comment enable कर रहा हूँ। इसका पहला जो प्रकार होता है वो होता है सक्सेस, जो आप देख चुके हैं सक्सेस। इसका दूसरा प्रकार होता है इन्फो, तीसरा प्रकार होता है एरर, चौथा प्रकार होता है डीबग, और इसका पांचवा जो प्रकार होता है वो होता है वार्निंग। वार्निंग। तो ये पांच प्रकार का मैसेज होता है। तो जब सक्सेस हुआ है कुछ तो हम लोग सक्सेस पास कर रहे हैं, तो अभी हम लोग एरर आया है, मैसेज मैच नहीं हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, मैसेज डॉट एरर को यहाँ पे सेंड करेंगे। तो यहाँ पे मैसेज डॉट सक्सेस के जगह मैसेज डॉट एरर मैंने किया, और इसे हम लोग फिर से कहाँ भेजेंगे, फिर से हम लोग इसे OTP वाले पेज पे ही भेज देंगे। तो हम लोग कहाँ पे रिटर्न रेंडर इस वाले वैल्यू को रिटर्न करेंगे। आपको मैं अभी समझाता हूँ कैसे। देखिए जब हम लोग का OTP मैच कर गया यहाँ पे, तो मैच कर गया तो हमने सबसे बड़ा अकाउंट क्रिएट हो चुका है और हमने Login Page पे इसे भेज दिया कि हाँ भाई अकाउंट क्रिएट हो चुका है, तुमने OTP सही डाला है। अगर ये OTP गलत हो गया तो हमने क्या किया, एक मैसेज भेजा है, E double R O R होता है, एरर का स्पेलिंग मैंने गलत लिखा है, तो एक मैसेज भेजा है कि अकाउंट रॉन्ग OTP। यहाँ पे हम लोग इसको बदलते हैं, you have you entered a wrong OTP, आपने एक गलत OTP डाला, तो हमने ये एक मैसेज भेजा कि आपने रॉन्ग OTP यहाँ पे डाला है। और उसके बाद हम लोग फिर से OTP वाले पेज पे ही भेजेंगे, तो फिर से यही वाला हम लोग रेंडर करेंगे, request user dot sign up पे भेजेंगे, OTP equal to true कर देंगे और यूजर में USR को भेजेंगे जो हम लोग यहाँ पे क्रिएट कर चुके हैं। तो ये क्या होगा, अब फिर से OTP पूछेगा, वही OTP अगर सही डालेगा तो ठीक है, या नहीं तो फिर काम गड़बड़ हो जाएगा वहाँ पे। अगर यहाँ पे देखिए इसके बाद इसका एल्स पार्ट आता है कि अगर मान लीजिए वो एक्टिव यूजर हो तो, तो वो क्या करे। देखिए एक्टिव यूजर पहला नंबर तो हो ही नहीं सकता क्योंकि अब ये रजिस्टर किया है, तो हम लोग इसे यहाँ से हटा भी सकते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अभी मुझे समझ में आया कि अभी वो साइन अप किया है तो वो एक्टिव यूजर नहीं होगा, तो मैं इसे हटा के इसका इंडेंटेशन पहले कर देता हूँ, फालतू में क्या चेक करना कि वो यूजर एक्टिव है या नहीं, तो मैं इसे पीछे लाता हूँ। तो यहाँ पे अगर OTP होगा तो यहाँ पे आएगा, इसमें आएगा, उसके बाद अगर OTP मैच करेगा तो ये रिटर्न करेगा, अगर मैच नहीं करेगा तो ये रिटर्न करेगा। अगर OTP नहीं आएगा तो ये इस ये रन ही नहीं होगा कोड, मतलब ये कोड रन होगा फ्रॉम साइन अप, और यहाँ पे फिर से साइन अप होगा, साइन अप का फॉर्म मांगेगा और OTP भेजेगा, फिर से वही काम हम लोग का होगा। तो एक बार आते हैं इसको चेक करके देखते हैं कि हो रहा है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, अपने इसको रिफ्रेश करता हूँ एक बार, तो देखिए बखूबी ये चल रहा है। अभी देखिए अभी क्या हुआ, अभी मेथड इक्वल टू पोस्ट नहीं था तो यही एक फॉर्म आ गया, यहाँ पे दिख गया। अब हम लोग क्या करते हैं, अपना यहाँ पे फुल नेम डालते हैं। मैं आशीष सिंह डाल रहा हूँ, ईमेल आईडी में डालता हूँ अपना main email ID Rajtosh Ranjan at the rate Gmail dot com, और मैं इसमें कुछ भी पासवर्ड डालता हूँ। तो एक दो तीन, तो मैं साइन अप पे क्लिक करता हूँ। देखिए यहाँ पे verify your email, यहाँ पे देखिए थोड़ा इंडेंटेशन गड़बड़ हो गया है। ये क्यों गड़बड़ हुआ है मैं बताता हूँ, कुछ डिजाइनिंग में प्रॉब्लम है। साइन अप पे आता हूँ, ओ हमने ये जो लास्ट वाला एम डी को इसको फोर कर देते हैं, डी फोर, ये हमने गड़बड़ी किया है तो इसको भी मैं फोर ही कर दूंगा। ये हमने लॉगिन में भी गड़बड़ी किया तो एम डी फोर हमने नहीं किया इसलिए ये एरर आया। तो अभी हम लोग यहाँ पे OTP यहीं पे चेक करते हैं। तो मैं अपना जीमेल खोलता हूँ, मैं दूसरे क्रोम में मैंने जीमेल लॉगिन है तो मैं जीमेल ओपन किया। तो देखिए मैं CodinGunda वाला ईमेल यूज कर रहा हूँ। तो अभी देखिए यहाँ पे welcome to IT scholar वाला मेरा मैसेज आ चुका है। मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी ओपन करके इसे, जो अभी हम लोग का मेल आया है। हेलो आशीष, मैंने नाम आशीष डाला था। Your O T P is one nine zero six eight six eight five, ये हम लोग का OTP है, थैंक्स। मतलब हम लोग का यहाँ पे ईमेल आया, मैंने अपना CodinGunda वाला ईमेल यूज किया था और देखिए सब्जेक्ट में हम लोग का welcome to IT scholar verify your email, मतलब सब कुछ सही से हम लोग का ईमेल आ चुका है। अभी हम लोग क्या करेंगे, OTP गलत डाल के देखेंगे। मैं यहाँ पे OTP डालता हूँ कुछ भी रैंडमली, छः अंकों का, ये verify पे क्लिक करता हूँ। जब हमने OTP गलत डाला तो हम लोगों को यहाँ पे भेज दिया इंटरफील्ड इंटरफील्ड। ये क्यों किया हम लोग अभी इसको चेक कर लेते हैं एक बार। ओ हमने इस views डॉट पी वाई को अभी सेव नहीं किया था सही से, तो अब लोग इसे हम लोग सेव कर लेते हैं और आते हैं। सबसे पहले हमने views डॉट पी वाई को सेव नहीं किया था, ये हम लोग का एरर था। अब हम लोग सबसे पहले तो अपने user को मैं डिलीट कर रहा हूँ, तो आता हूँ सबसे पहले अपने इस पैनल में और एडमिन पैनल को ओपन करता हूँ। एडमिन और Rajtosh Ranjan वाला जो ईमेल है मैं उसे डिलीट करता हूँ, जो user हम लोग अभी क्रिएट हुआ है, क्योंकि हमने गलती से देखिए। लेकिन एक बार देखिए अभी जो user क्रिएट हुआ है हम लोग का OTP verification अभी नहीं हुआ है, इसलिए देखिए यहाँ पे एक्टिव इज इक्वल टू अभी यहाँ पे फॉल्स दिख रहा है। तो मैं अभी बैक जाता हूँ और यहाँ पे इसे मैं इस user को मैं यहाँ से बेसिकली डिलीट कर रहा हूँ। ओके, ये OTP हम लोग डिलीट किए इसे। और हम लोग यहाँ पे फिर से अपना user, मैं इसे लॉग आउट करता हूँ। अब पूरा लॉग आउट करके खोलते हैं अपना मेन पैनल। मैं इसे बंद करता हूँ, फिर साइन अप पे क्लिक करता हूँ और हम लोग फिर से अपना user क्रिएट करते हैं। इस बार मैं Rajtosh Ranjan से बना रहा हूँ, ईमेल आईडी में Rajtosh Ranjan at Gmail dot com, password डाल दे रहा हूँ। साइन अप पे क्लिक करते हैं, देखिए verify और OTP करके आ गया। अब आते हैं अपने फिर से मैं ईमेल खोल के दिखाता हूँ। मैं बैक जाता हूँ, ये पुराना ईमेल है हम लोग का, अभी मैं बैक जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे फिर से एक ईमेल आ चुका है, मैं इसे ओपन करता हूँ। देखिए ये ऊपर हम लोग का one nine zero six eight five जो था ये पुराना ईमेल है, लेकिन नया अब देखिए दूसरा random image random OTP create करके भेजा है। तो देखिए hello Rajtosh OTP your OTP is ये, तो ये हम लोग का OTP है। अभी मैं क्या करूँगा कि गलत OTP डालूंगा फिर से, तो मैं OTP गलत डालता हूँ कुछ भी, ये मैं OTP डाल दिया।
और मैं verify पे क्लिक करता हूँ तो ये बोल रहा है user matching does not exist. यहाँ पे एक एरर आया हम लोग के प्रोग्राम में, देखते हैं क्या दिक्कत है। तो ये बोल रहा है कि यूजर जो मैच कर रहा है वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, यहाँ पे का हम लोग का एरर है। और हमने यहाँ पे sign up dot H T M L में input type equal to equal new equal to U S R, U S R हम लोग यू एस ई यहाँ पे लिख दिए हैं गलती से, हम लोग को U S R dot user name लिखना था, इसलिए हम लोग का एरर आया। तो हम लोग को फिर से फिर से इस प्रोसेस को हम लोग अपनाते हैं। तो सबसे पहले मैं, मैं फिर से अपने register now dot sign up dot H T M L पर Sign Up Page पे मैं आ चुका हूँ फिर से। वो हम लोग एक छोटा सा मिस्टेक देख रहे हैं, यू एस ई लिख दिए थे यू एस आर की जगह, तो छोटा सा मिस्टेक ये वन वंडर खड़ा कर दिया बोल सकते हैं। तो मैं अब फिर से अपना रजिस्ट्रेशन करता हूँ उसी ईमेल से। साइन अप पे हम लोग क्लिक करते हैं, देखिए OTP भेज चुका है अपना। फिर से मैं ईमेल खोल रहा हूँ, दो OTP आ चुका है जो कि हम लोग का फेल रहा क्योंकि हम लोग एरर जनरेट हुआ था। अब फिर से तीसरा OTP आएगा, तीसरा OTP आ चुका है। देखिए यहाँ पे, देखिए तीसरा OTP हम लोग का है five three eight seven zero zero. देखिए तीनों OTP अलग अलग है क्योंकि रैंडम जो फंक्शन है python का जो मॉड्यूल है वो इतना गर्दा है ही, वो रैंडमली नंबर्स को क्रिएट करता है। तो ये हम लोग का OTP यहाँ पे आ चुका है। अभी हम लोग अगर यहाँ पे गलत OTP डालते हैं, मैं फिर से गलत OTP डाल के verify पे क्लिक कर रहा हूँ, तो देखिए यहाँ पे मैसेज प्रिंट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमने मैसेज को यहाँ पे एक्सेस नहीं किया। तो मैं मैसेज को भी एक्सेस कर लूँगा। तो इफ़ मैसेजेस, तो मैं Login Page से Login Page से मैसेजेस को उठा लूँगा। तो देखिए यहाँ पे इफ़ मैसेजेस हम लोग यहाँ पे कॉपी इसको करेंगे और यहाँ पे साइन अप में इसे पेस्ट कर देंगे। हम लोग ऊपर में इसे पेस्ट करते हैं यहाँ पे जस्ट बी आर के ऊपर। देखिए एक हम यहाँ पे आपको बात बता दें कि मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ सबसे पहले, फिर बताता हूँ। देखिए एक मैं आपको बात बता दूँ, बहुत कॉमन चीज़ है, बहुत अचानक बोल सकते हो सकते हैं, जो अलर्ट यहाँ पे जो सक्सेस है ये बेसिकली जो मैंने अभी आपको एक बताया है व्यू डॉट पी में, देखिए नीचे में मैंने बताया था आपको कि जो मैसेजेस है वो इतने प्रकार के होते हैं, इतने टैग्स होते हैं मैसेजेस के, सक्सेस, इन्फो, एरर, डीबग और वार्निंग। और इत्तेफाक से अगर आप बूट स्ट्रैप का अलर्ट पेज खोलें, अलर्ट पेज मैं आपको खोल के दिखा रहा हूँ, तो देखिए इसका भी प्रकार बिल्कुल वैसे ही है। देखिए यहाँ पे क्लास में, क्लास में देखिए क्लास प्राइमरी है, सेकेंडरी है, ये तो ठीक है, इसका हम लोग को कोई जरूरत नहीं, लेकिन वो हम लोग के पास पांच थे। तो देखिए एक अलर्ट था हम लोग के पास, तो देखिए यहाँ पे अलर्ट सॉरी एक सक्सेस था हम लोग के पास, तो देखिए यहाँ पे एक सक्सेस है। फिर हम लोग के पास वार्निंग था, वार्निंग भी है। फिर डेंजर था, डेंजर भी है, सॉरी इन्फो था, इन्फो भी है। फिर हम लोग का एक एरर था जो कि एरर नहीं है, मतलब ये तीन चीज़ें तो हम लोग को यहाँ पे मिल रही है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक यहाँ पे मैं इसे कंट्रोल सी करूँगा और यहाँ पे मैं जहाँ पे एरर दिया हूँ वहाँ पे मैं वार्निंग को पास करूँगा। क्यों मैं वार्निंग को पास करूँगा?
यहाँ पे जो हम लोग का एरर है किधर गया, OTP message dot error, मैं यहाँ पे वार्निंग पास करूँगा। क्यों वार्निंग पास करूँगा? क्योंकि ये मेरे बूट स्ट्रैप के क्लास से मैच हो रहा है। तो मैच होने से क्या फ़ायदा होगा हमको, मैं अभी आपको बताता हूँ। मैच होने से हम लोग को ये फ़ायदा होगा कि अब हम लोग अपने साइन अप डॉट एच जहाँ पे हम लोग अलर्ट सक्सेस लिखे हैं, यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट मैसेज के टैग को ही एक्सेस कर पाएंगे। देखिए कैसे, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग मैसेज मैसेज डॉट टैग्स, तो यहाँ पे जो भी मैसेज का टैग होगा वो आ जाएगा, अलर्ट मैसेज डॉट टैग्स। तो यहाँ पे जो उसका टैग होगा, अब हम लोग फिर से यहाँ पे OTP गलत डाल के देखते हैं। अब मैंने फिर verify पे क्लिक किया, देखिए you entered a wrong OTP। फिर से हम एक OTP डालते हैं, ये दो इसलिए आया क्योंकि पिछली बार वाला है। देखिए you entered a wrong OTP, लेकिन ये वार्निंग वाले फॉर्मेट में आ रहा है। देखिए वार्निंग वाला फॉर्मेट क्या है, वार्निंग वाला फॉर्मेट हम लोग का ये है, देखिए वार्निंग वाले फॉर्मेट में आ रहा है। यहीं अगर हम लोग का सक्सेसफुल हो जाएगा तो वार्निंग वाले फॉर्मेट में नहीं आएगा। तो यही मैसेजेस का फायदा है। तो ये हम लोग क्या करते हैं, जो यहाँ पे हमने यहाँ पे ये मैसेज और टैग है, इसको हम लोग यहाँ पे भी पेस्ट कर देते हैं login dot H T M L में भी। सक्सेस नहीं, जो भी हम लोग मैसेज भेजेंगे उसके अनुसार ये बदलता रहेगा। तो I hope कि आपको ये भी समझ में आया होगा। अब हम लोगों ने यहाँ पे बार बार OTP गलत डाला है तो ये बार बार बोल रहा है कि OTP गलत डाला है। अब हम लोग क्या करते हैं, सही OTP डालते हैं। मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे अपना पैनल खोलता हूँ, ये हम लोग का OTP है, मैं इसे कॉपी करता हूँ, कॉपी, और मैं इसमें इसे पेस्ट कर देता हूँ और मैं verify पे क्लिक करता हूँ। देखिए हम लोग यहाँ पे तो सही है, हमने सही किया, लेकिन यहाँ पे फिर एक एरर जनरेट हो गया। एरर से हम लोग सीखते हैं, सही बात है, सीखते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे एरर जनरेट इसलिए किया, बेसिकली हम लोग का यूजर क्रिएट हो चुका है। मैं आता हूँ यहाँ पे, देखिए हम लोग का यूजर बेसिकली क्रिएट हो चुका है। हम लोग का एरर कहाँ पे जनरेट हुआ है, यहाँ पे हमने जो कॉपी किया यहाँ से मैसेजेस को, यहाँ पे यूजर नेम डाला डायरेक्ट, लेकिन यूजर नेम हम लोग का एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो हम लोग यहाँ पे लिखना होगा U S R dot user name. U S R हमने एक वेरिएबल यूजर ऑब्जेक्ट है, U S R dot user name यहाँ पे मैसेज सेंड करेगा। अब हम लोग अगर इसे रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे मैं आता हूँ, रिफ्रेश करते हैं, तो देखिए यहाँ पे फिर से आ गया message, account is created for Rajtosh at the rate Gmail dot com. मतलब अकाउंट हम लोग का क्रिएट हो चुका है, हमने अगर सही ईमेल डाला तो। अब हम लोग इसे लॉगिन करके एक बार देख लेते हैं कि सही में क्रिएट हुआ है कि नहीं। लॉगिन, देखिए हम लोगों ने इतनी बड़ी बेवकूफ़ी यहाँ पे की है, इतनी बड़ी बेवकूफ़ी की है, यहाँ पे हमने मैसेज डॉट सक्सेस प्रिंट करा दिया है बस। अरे हम लोग को active is equal to true भी तो करना था, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे U S R dot is active is equal to true. हमने यहाँ पे एक मिस्टेक किया, देखिए यहाँ पे लॉगिन नहीं हो पा रहा है हम लोगों का, क्यों? क्योंकि हमने active is equal to true नहीं किया, अभी भी वो active is equal to false ही है। साइन अप होने के बाद भी ये मैसेज बस चला गया है और कोई खास बात इसमें हुआ नहीं है। अब मैं एक्टिव इज इक्वल टू इसका is active is equal to true कर देता हूँ और U S R dot save करता हूँ।
काफ़ी हमने छोटा छोटा मिस्टेक किया था इसमें, और मिस्टेक से ही हम लोग सीख रहे हैं। तो अच्छा है कि हमने अब OTP मैच किया तो user dot active equal to मैंने ट्रू किया, हमने user dot active equal to false यहाँ पे किया था, और जब OTP मैच करा दिया तो हमने user dot active equal to true कर दिया, मतलब यूजर हो गया, और यूजर डॉट सेव हमने कर दिया। अब इसे हम लोग सेव करेंगे और हम लोग फिर से, मैं एडमिन पैनल खोलता हूँ, एडमिन से यहाँ से भी लॉगिन कर सकते हैं, तो मैं लॉगिन करता हूँ, एडमिन एडमिन लॉगिन, और मैं एडमिन पैनल पे जा रहा हूँ, एडमिन स्लैश एडमिन, और यूजर्स में जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एक्टिव इज इक्वल टू अभी तक फॉल्स ही होगा। Rajtosh Ranjan at the rate Gmail dot com को मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए active is equal to false ही है, अभी ट्रू नहीं है। तो अभी हम लोग इस यूजर को डिलीट करेंगे, यहाँ से डिलीट मैं करता हूँ बेसिकली। यहाँ पे ये हम लोग का यूजर डिलीट हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, फिर से ये यूजर क्रिएट करेंगे। यहाँ से मैं लॉग आउट करता हूँ फिलहाल के लिए, और मैं फिर से अपने Sign Up Page पे जाना चाहूँगा, तो मैं साइन अप पे आता हूँ। यहाँ पे मैं फिर से नाम अपना Rajtosh Ranjan डालूंगा, email ID Rajtosh Ranjan Gmail dot com, फिर से पासवर्ड एक, और मैं यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करूँगा। OTP हम लोग का भेज चुका है, तो आते हैं यहाँ पे, देखते हैं अपने जीमेल में OTP आया कि नहीं। मैं इसी को रिफ्रेश करता हूँ, यहीं पे दिख जाएगा नीचे में। देखिए हम लोग का नया वाला OTP आ गया है six nine one zero zero five. अभी एक बार गलत डाल के देखते हैं, फिर से एक बार गलत डालते हैं इसमें OTP। मैं रैंडमली कुछ भी गलत डाल दिया। साइन अप verify पे क्लिक करते हैं, देखिए you enter wrong OTP। अब मैं इसमें सही email OTP जो ये आया है कॉपी किया था, इसको पेस्ट करता हूँ, verify पे क्लिक करते हैं। देखिए account is created for Rajtosh Ranjan at Gmail dot com. अब मैं इससे लॉगिन करता हूँ फिर से। लॉगिन पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, देखिए हम लोग यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पे अब हम लोग लॉग आउट का बटन आ गया, लॉगिन हो चुके हैं बेसिकली हम लोग। यहाँ पे मैं लॉग आउट कर देता हूँ, फिर से आ गया मेरा लॉगिन पे। मतलब हम लोग का अब अगर एडमिन पैनल मैं आपको खोल के दिखाऊँ, यहाँ पे स्लैश एडमिन पे चलते हैं, एडमिन पे चलते हैं, यहाँ पे यूजर्स में देखिए अब इसका active is equal to true हो चुका होगा। ठीक, अब हम लोग का, लेकिन यहाँ पे एक और बात बोलिएगा आप कि भाई यहाँ पे जो तुम रीसेट आते हैं, फिर से पहले मैं लॉग आउट करता हूँ इसको। यहाँ पे register dot H T M L register page पे आते हैं। यहाँ पे अगर OTP जो जा रहा है, OTP भेज रहा है कोई, मान लीजिए हम कोई भी ईमेल डालते हैं, जो अभी मैं ईमेल एक ऐसा डाल रहा हूँ जो मैं नहीं क्रिएट कर सकता, कॉम, ठीक, साइन अप पे क्लिक करते हैं। अभी ये ईमेल मेरे पास नहीं है, मैं ऐसे ही रैंडमली कोई ईमेल डाल रहा हूँ, मैं verify नहीं कर पाऊँगा तो मेरा अकाउंट क्रिएट नहीं होगा।
तो यहाँ पे रिसेंट OTP का जो आ रहा है वैल्यू, रिसेंट OTP, वो कैसे काम करेगा, तो इस पर अब हम लोग काम करेंगे। ये मैंने बेसिकली लॉगिन अभी वहाँ पे यूआरएल लॉगिन का, उसे हम लोग अभी एडिट करेंगे, बताएंगे कि कैसे रिसेंट OTP हो। तो रिसेंट OTP के लिए हम लोग यूज करेंगे एजेक्स का। हम लोग एजेक्स एसिंक्रोनस जावा स्क्रिप्ट एक्सएमएल, मैंने एजेक्स विथ Django का एक वीडियो बनाया है, आप जाके उसे देख सकते हैं मेरे चैनल पे, आपको समझ में आ जाएगा। नहीं तो अगर आप नहीं भी जा रहे हैं तो आपको कुछ ज़्यादा टफ चीज़ नहीं है, आपको यहाँ पे भी समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग एजेक्स का यूज करेंगे, तो जे क्वेरी को लोड करेंगे। तो आते हैं अपने base dot H T M L में, जो कि हम लोग का टेम्पलेट डायरेक्टरी में होगा। तो टेम्पलेट्स मेन को ओपन करते हैं हम लोग और यहाँ पे base dot H T M L को ओपन करते हैं। और देखिए यहाँ पे हम लोग जे क्वेरी को लोड किए हैं, तो जे क्वेरी हम लोग का यहाँ पे ऑलरेडी लोडेड है, कोई दिक्कत का बात नहीं है। अब हम लोग अपना एक अपना स्क्रिप्ट फाइल बनाते हैं। मैं यहाँ पे एक स्क्रिप्ट बनाता हूँ। अपने इस प्रोजेक्ट में, अपने पूरे सोशल मीडिया प्रोजेक्ट में हम लोग एजेक्स का बहुत ज़्यादा यूज करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, एजेक्स का अलग से ही अपना स्क्रिप्ट बना लेता हूँ। तो मैं एक स्क्रिप्ट लिखूंगा, स्क्रिप्ट टैग, इसमें सोर्स देंगे हम लोग, सोर्स, इसमें मैं स्टैटिक का यूज करूँगा। मैं इसी को बेसिकली कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। ठीक, अब हम लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे बेसिकली स्टैटिक मेन जेएस और यहाँ पे हम लोग एक एजेक्स नाम, एजेक्स डॉट जेएस नाम का हम लोग अपना फाइल बनाते हैं। तो मैं आता हूँ अपने सीएसएस में मेन स्टैटिक के मेन में, फिर जेएस में, यहाँ पे हम लोग एक नया फाइल बनाएंगे जिसका नाम होगा एजेक्स डॉट जेएस। तो हम लिखेंगे एजेक्स डॉट जेएस नाम का हमने एक डायरेक्टरी बनाया। तो हम लोग इसमें अपना पूरा एजेक्स का जितना भी कोड होगा इसमें लिखेंगे। ये हम लोग पूरे प्रोजेक्ट पूरे प्रोजेक्ट में काम आएगा। तो हम लोग यहाँ पे इसे लोड कर चुके हैं। अब हम लोग इसे काट देंगे। एजेक्स डॉट जेएस का हम लोग का काम है। और जो भी चीज़ें नहीं हम लोग को चाहिए, जैसे ये Models डॉट पी वाई हमें नहीं चाहिए, इसे हम लोग कट कर देंगे। U R L dot P Y हमें चाहिए अभी के लिए, तो अभी इसको हम लोग रखते हैं। ठीक, तो हम लोग क्या करेंगे, ऑन यहाँ पे जो रीसेट OTP है हम लोग के sign up dot H T M L में, यहाँ पे आते हैं पहले। यहाँ पे देखिए इफ़ मैसेजेस हो गया, इफ़ OTP के नीचे यहाँ पे देखिए जहाँ पे हम लोगों का यहाँ पे है रिसेंड OTP, तो यहाँ पे हम लोग एच आर ई एफ में ये लिंक दिए हैं, लॉगिन कैसे हटाते हैं, इसलिए हम लोग क्लिक किए तो लॉगिन खुल गया। इसे हैश टैग करते हैं हम लोग, कुछ नहीं, लिंक में हमको कुछ नहीं चाहिए, हैश कर देते हैं। यहाँ पे हम लोग एक फंक्शन को कॉल करेंगे। मैं ऑन क्लिक, ऑन क्लिक एक फंक्शन मैं कॉल करूँगा, उस फंक्शन का नाम होगा रिसेंड OTP। तो लिखते हैं रिसेंड OTP। यहाँ पे हम लोग सेंड लिखे हैं, यहाँ पे सेंड लिखे हैं, यहाँ पे सेंड कर देते हैं रिसेंड OTP।
एक फंक्शन कॉल करेंगे, इसमें जो आर्गुमेंट पास होगा वो आर्गुमेंट होगा हम लोग का यूजर नेम, जो करेंट user है उसको, तो U S R dot user name, U S R हम लोग पास कर रहे हैं बेसिकली। देखिए यहाँ पे भी हम लोग इसे एक्सेस कर पा रहे हैं। देखिए input type is equal to hidden और U S R dot user name यहाँ पे भी हमने एक्सेस किया है। तो रिसेंट OTP में हम लोग यूजर नेम पास कर देंगे और एक आर्गुमेंट हम लोग पास करेंगे आईडी इसका, जिसमें हम लोग का ये रिसेंड लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि जब ये रिसेंड हो रहा होगा, मतलब जब रिसेंड होने का प्रोसेस हो रहा होगा तो यहाँ पे सेंडिंग OTP मैसेज हो जाएगा। इसको हम लोग चेंज करेंगे जावा स्क्रिप्ट की मदद से। तो मैं इसका आईडी भी यहाँ पे पास कर दे रहा हूँ। दूसरा आर्गुमेंट में मैं इसका जिसमें रिसेंट लिखा हुआ है उसका आईडी पास कर रहा हूँ। आपको अगर नहीं दिख रहा है तो मैं इसे एक न्यू लाइन में कर दे रहा हूँ, जिससे आप इसे अच्छे से देख पाइएगा। तो आपको I hope ये दिख रहा होगा। मैं इसे ऊपर ही कर देते हैं। ओके, हमने रिसेंट OTP यहाँ पे पास किया। इस ये बेसिकली इसका आईडी है रिसेंट OTP मैस, तो इस आईडी को भी हमने पास किया। इसको क्यों पास किया अभी आपको पता चल जाएगा। और हम लोग रिसेंट OTP जो री को हम लोग इसको आर ई और एस को कैपिटल करते हैं, रिसेंट OTP। ये हमने जो फंक्शन है यहाँ पे कॉल कर दिया ऑन क्लिक पे, इसे हम लोग पहले डिफाइन करेंगे। कहाँ डिफाइन करेंगे? अपने एजेक्स में, एजेक्स डॉट जे एस फाइल में। तो फंक फंक्शन डिफाइन करेंगे, इसका नाम होगा रिसेंट OTP। पहला आर्गुमेंट इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, यूजर नेम, तो इसमें यूजर, और दूसरा जो आर्गुमेंट आ रहा है वो आ रहा है मैस आईडी, मैसेज आईडी। तो मैस आईडी से हम लोग उसे यहाँ पे ले लेते हैं, तो मैस आईडी। तो जब ये फंक्शन कॉल होगा, जब ये फंक्शन कॉल होगा तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको हम लोग एक्सेस करेंगे। ये जो हम लोग का यहाँ पे रिसेंट लिखा हुआ है, आता हूँ यहाँ पे साइन अप डॉट एच यहाँ पे जो रिसेंट हुआ है इसको एक्सेस करेंगे। तो लिखूंगा यहाँ पे मेस, मेस नाम का एक वेरिएबल बनाते हैं, mess is equal to document dot dot get element by I D, I D करते हैं। और इसमें हम लोग क्या करेंगे, मेस आईडी, मेस आईडी में आईडी इसका आएगा, इसको हम लोग एक्सेस करेंगे मैसेज वाला फाइल को, और इसको हम लोग चेंज करेंगे mess dot inner text, inner text is equal to, हम लोग इसको चेंज करके सेंडिंग कर देंगे, सेंडिंग डॉट डॉट डॉट, तीन डॉट मैं दे रहा हूँ। देखिए बेसिकली होगा क्या, पहले मेस डॉट इस यूजर आईडी से, मेस आईडी से इस जो यहाँ पे सॉरी मैंने साइन अप डॉट एच इसको ओपन करते हैं, ये जो हम लोग का आई टैग है इसको ये रिट्रीव करेगा वहाँ पे, और इसमें इनर टेक्स्ट मतलब इस रिसेंट को वो चेंज करके सेंडिंग कर देगा। ठीक, ये हमने अभी काम किया। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, रिक्वेस्ट भेजेंगे एजेक्स के थ्रू। तो लिखेंगे एजेक्स, हमने यहाँ पे जे क्वेरी को लोड किया है तो यहाँ पे डॉलर डॉट एजेक्स करेंगे, डॉलर डॉट एजैक्स, यह एक बेसिकली फंक्शन बोल सकते हैं है। इसमें हम लोग कुछ आर्गुमेंट पास करेंगे। सबसे पहला जो आर्गुमेंट होगा वो होगा टाइप। तो टाइप क्या है, मतलब गेट और पोस्ट दो प्रकार का टाइप होता है रिक्वेस्ट भेजने का। तो हम लोग यहाँ पे गेट रिक्वेस्ट मारेंगे, तो यहाँ पे मैंने get type is equal to get किया। दूसरा जो इसमें पैरामीटर पास करेंगे यूआरएल। यूआरएल मतलब किस यूआरएल पे हम लोग को इसे सेंड करना है। तो मैं इसका यूआरएल देता हूँ slash user slash resend O T P, resend O T P, resend O T P इस पर हम लोग भेज देंगे। मैं इसको हटाता हूँ, अंडर स्कोर को हटाते हैं। इस यूआरएल पे हम लोग इसे भेजेंगे। अभी हम लोग इस यूआरएल को भी क्रिएट नहीं किए, क्रिएट करेंगे। यूआरएल हमने पास कर दिया। उसके बाद जो तीसरा है उसमें डेटा पास किया जाता है, जो भी आप डेटा वहाँ पे भेजना चाहते हैं। तो मैं डेटा में बेसिकली यूजर नहीं पास करना चाहूँगा, तो यूजर यूएसआर वेरिएबल बनाऊंगा, यूएसआर, चाहे यूजर नेम, यूजर नेम में हम लोग यूजर नेम को पास कर देंगे। तो इसके लिए इन्वर्टेड कॉमा में नहीं, यूजर नेम में हम लोग यूजर नेम को पास कर देंगे। यूजर नेम यूजर नेम एक ही हो जा रहा है, तो मैं यूएसआर कर देता हूँ इसको। यूएसआर में यूजर नेम हम लोग पास कर देंगे। ठीक, तो हम लोग तीन डेटा यहाँ पे भेज रहे हैं। और जब ये सक्सेस हो जाएगा, मतलब हम लोग का रिक्वेस्ट चला जाएगा और वहाँ से रिस्पॉन्स भी यहाँ पे आ जाएगा, कुछ डेटा भी वहाँ से सेंड हो जाएंगे, मतलब ईमेल सेंड हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे सक्सेस। सक्सेस पे हम लोग एक फंक्शन चलाएंगे, तो फंक्शन फंक्शन कीवर्ड हमने यहाँ पे लिखा। इसमें जो भी अगर वहाँ से डेटा आएगा, रिक्वेस्ट जहाँ पे हम जिस यूआरएल पे रिक्वेस्ट भेज रहे हैं वहाँ से कुछ डेटा आएगा, तो वो डेटा इसी वेरिएबल में आता है। एजेक्स मैं आपको बेसिकली समझा रहा हूँ कैसे वर्क करता है। और इसमें हम लोग बेसिकली क्या करेंगे, जब सक्सेस हो जाए, जब सक्सेस हो जाएगा, रिक्वेस्ट चला जाएगा हम लोग का OTP फिर से, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो सेंडिंग किए थे उसे हम लोग फिर से सेंड रिसेंड OTP कर देंगे। तो यहाँ पे मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी, और इसको यहाँ पे हम लोग पेस्ट करते हैं और यहाँ पे सेंड OTP ही कर देते हैं, बस सेंड कर देते हैं, सॉरी रिसेंड, रिसेंड, तो उसको हम लोग रिसेंड ही कर देंगे। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया। अभी हम लोग यहाँ पे ये यूआरएल नहीं क्रिएट किए हैं, तो यूआरएल भी क्रिएट कर देते हैं। सेंड OTP आते हैं अपने U R L dot P Y में, यही है हम लोग का U R L dot P Y. मैं यहाँ पे सबसे नीचे में ऐड करता हूँ एक पाथ, यहाँ पे मैं पाथ ऐड करूँगा, पाथ यूआरएल होगा ये हम लोगों का रिसेंड OTP कॉमा, इसमें किस फंक्शन को कॉल किया जाए, तो फंक्शन में यहाँ पे from dot view import sign up है, तो यहाँ पे हम लोग एक और बनाएंगे रिसेंड अंडर स्कोर OTP नाम का एक फंक्शन बनाएंगे, अभी बनाए नहीं है OTP रिसेंड OTP। तो हम लोग यहाँ पे रिसेंड OTP को कॉल करेंगे, रिसेंड OTP। इसका कोई नाम देने की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है कि इसका हम लोग नाम दें, क्योंकि इसे हम लोग कहीं एक्सेस नहीं कर रहे हैं, बस हमने ऐसे ऐड कर दिया। अब हम लोग अपने व्यू डॉट पी वाई में इसका रिसेंड OTP नाम का OTP अरे व्यू क्रिएट कर ले, फंक्शन क्रिएट कर ले। तो डेफ पेस्ट करते हैं, इसमें पहला आर्गुमेंट होगा रिक्वेस्ट, तो रिक्वेस्ट और ये हम लोग का यहाँ पे हो चुका। अब हम लोग चेक करेंगे इफ रिक्वेस्ट डॉट मेथड, वैसे नहीं भी चेक करेंगे तो वही काम होगा क्योंकि होता ही है, लेकिन चेक कर लेते हैं। Method dot method is equal to equal to get, क्योंकि हम लोग गेट रिक्वेस्ट यहाँ से मार रहे हैं। देखिए यहाँ से हम लोग, सॉरी इसे सेव करते हैं पहले, यहाँ से हम लोग ये यहाँ से हम लोग गेट रिक्वेस्ट दे रहे हैं वहाँ पे। तो यहाँ पे अगर गेट रिक्वेस्ट आए तो हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे जो डेटा पास किए हैं, हम लोग क्या पास किए हैं यहाँ पे यूजर पास किए हैं, तो इसको एक्सेस करेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे हम लोग U S R get U S R, दूसरा वेरिएबल बनाते हैं get underscore U S R is equal to request dot get. आप ऐसे भी इसको डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं रिक्वेस्ट डॉट गेट, और मैं यहाँ पे यू एस आर लिखूंगा तो हम लोग को यहाँ पे यूजर मिल जाएगा। U S get U S R is equal to request dot get U S R. और हम लोग अब क्या करेंगे कि यहाँ पे हम लोग यूजर नेम तो यहाँ पे हम ला दिए, लेकिन क्या हुआ कि अगर मान लीजिए कोई हम लोग का फंक्शन इसी फंक्शन को कॉल कर दे, ये एजेक्स वाले इस फंक्शन को कॉल कर दे और रैंडमली कोई ईमेल आईडी डाल दे और रैंडमली, तो हम बार बार OTP तो नहीं भेजते रहेंगे। तो सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे कि क्या वो यूजर एग्जिस्ट भी करता है हमारे यहाँ। तो सबसे पहले तो चेक करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे इफ यूजर, यूजर ऑब्जेक्ट से user dot object dot filter, filter करेंगे किसको, इसमें user name is equal to क्या हुआ गेट यूजर, क्योंकि वहाँ से यूजर नेम ही आ रहा है, तो user name is equal to get user, get user dot exist, exist. अगर ये यूजर एग्जिस्ट करता है हमारे इस यूजर टेबल में तो ही इसको रन करो। एंड दो चीज़ें यहाँ पे होंगी, मान लीजिए यूजर एग्जिस्ट करता है, हम ही हम ही थोड़ा चतुर निकले, बार बार फंक्शन कॉल कर रहे हैं और वो वेरीफाइड यूजर है, एक्टिव यूजर है, तो हम लोग को ये भी चेक करना होगा कि वो एक्टिव यूजर ना हो। तो if and not user dot object dot filter, एक एक्टिव यूजर भी वो ना हो, नॉट, यहाँ पे हम लोग गेट यूज करते हैं क्योंकि एक ही चाहिए, dot is active, is active. समझिए इस बात को। If user dot object dot filter user name is equal to get user exist, मतलब ये इस यूजर नेम से यूजर एग्जिस्ट करता हो और वो एक्टिव ना हो, and not user dot object dot get user name is equal to is active, मतलब वो एक्टिव यूजर ना हो, तो अभी हम लोग ये काम करेंगे, नहीं तो ये काम हम लोग नहीं करेंगे। तो अब हम लोग ये हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग को फिर से OTP यहाँ पे भेजना है, तो हम लोग फिर से वहीं OTP सेंड कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैसेज, ये मैसेज वाला पूरा हम लोग कॉपी करेंगे कॉलम अपने रिक्वेस्ट रजिस्टर व्यू से, साइन अप व्यू से, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा। मैसेज सेंड, ओके, मैसेज हुआ यूजर डॉट ईमेल। हम लोग यूजर अभी नहीं बनाए तो यूजर को यहाँ पे एक यूजर ऑब्जेक्ट बना लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे U S R, U S R is equal to user dot objects dot get User name is equal to is equal to get user होगा। यूजर नेम अब हम लोग के पास यूजर हो गया, तो अब यूजर डॉट फर्स्ट नेम भी यहाँ पे काम करेगा। यूजर डॉट यूजर OTP, हमने OTP यहाँ पे अभी क्रिएट नहीं किया है, देखिए ये मिस्टेक हो रहा था हम लोगों से। OTP यहाँ पे हम लोग क्रिएट करेंगे, इसे कॉपी करते हैं और मैसेज से पहले इसे पेस्ट करते हैं। दोनों चीज़ को मैंने यहाँ पे कॉपी किया है, यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ। तो देखिए user is equal to user object dot, यहाँ पे यूजर आ जाएगा। User O T P random dot rand int O T P बना देंगे और फिर यूजर OTP को हम लोग ऑब्जेक्ट डॉट क्रिएट अपने इस डेटाबेस मॉडल में ऐड भी करेंगे जो हमने क्रिएट किया है यूजर OTP नाम का, उसमें ऐड करेंगे। User is equal to user हो जाएगा, O T P is equal to O T P हम लोग ऐड कर देंगे और मैसेज ये होगा, मैसेज सेंड कर देंगे। मैसेज हम लोग का सेंड हो चुका है और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे H T T P response, return H T T P response, return H T T P. हम लोग सबसे पहले तो एच टी टी पी रिस्पॉन्स को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं। तो from Django dot H T T P लिखते हैं, from dot H T T P import H T T P response. H T T P response को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अगर ये हो तो रिटर्न करेंगे एच टी टी पी रिस्पॉन्स हम लोग, जिसमें लिखेंगे सेंड, ठीक, मतलब हम लोग का वैल्यू सेंड हो चुका है। अगर ये ना हो, मतलब अगर ये काम ही ना करे हम लोग, सॉरी ये हमने इफ़ के बाहर लिख दिया, ये हमने गड़बड़ लिखा, इफ़ के अंदर हम लोग मैसेज सेंड करेंगे और फिर रिटर्न करेंगे सेंड। एक हम लोग यहाँ पे और काम कर सकते हैं कि यहाँ पे जो डेटा हम लोग भेज रहे हैं, यही डेटा यहाँ पे हम लोग रीसेंड भेजते हैं, रीसेंड। ओके, रिसेंड क्यों हमने भेजा? और हम लोग यहाँ पे जो एजेक्स है, यहाँ पे जो डेटा हम लोग ले रहे हैं डेटा, यहाँ पे हम लोग रिसेंड की जगह डेटा को ही प्रिंट कर देते हैं, उसके अंदर डेटा। आप कुछ भी मैसेज यहाँ पे दे सकते हैं, तो हम लोग डेटा को ही प्रिंट कर देते हैं, तो वहाँ पे अब डेटा ही चला जाएगा। तो रिसेंट आप हो सकता है कि सेंट भी कर सकते हैं, जो भी आप मैसेज देना चाहें रिसेंट। ओके, अगर ये काम ना करे तो हम लोग फेल करना होगा इसको, तो यहाँ पे हम सिंपली रिटर्न करेंगे, return H T T P response, H T T P response, और उसमें हम लोग पास कर देंगे सिंपली। इसको मैं सबसे बाहर करता हूँ, गेट रिक्वेस्ट से भी बाहर, और यहाँ पे हम लोग एक मैसेज दे रहे हैं can't send, okay, can not send, sorry यहाँ पे can't send, okay, can not send हमने यहाँ पे एक मैसेज दे दिया। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, can not send O T P, कोई छेड़खानी होगा तो ये can not send O T P, अगर नहीं तो रिसेंड ये मैसेज पास कर दिया, मतलब OTP हम लोग का सेंड कर देगा। हमने एच टी टी पी रिस्पॉन्स ये पास किया है। तो हम लोग को चेक करना है कि असल में काम भी कर रहा है कि बस ऐसे ही भौकाले है, लेकिन चेक करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं अपना फिर से यूजर डिलीट करूंगा, क्योंकि मैं एक ही यूजर क्रिएट किया हूँ। मैं अपने दोनों क्रोम को एक तरफ दो तरफ में ओपन कर रहा हूँ। मैं इस क्रोम को मैंने इधर ओपन किया और मैं अपने इस दूसरे क्रोम को मैं इधर ओपन कर रहा हूँ। मैं इसमें अपना एडमिन पैनल खोलता हूँ, one two seven slash admin, admin पर यहाँ आता हूँ।
यहाँ पे मैं एडमिन और एडमिन से लॉगिन करता हूँ। इधर मैंने अपना जीमेल खोला है बेसिकली दिखाने के लिए आपको। और यहाँ पे जो हमने यूजर्स को ओके इसको करते हैं, यहाँ पे जो हम लोग का यूजर्स है इसमें से हम राजतोष को डिलीट करते हैं। राजतोष क्योंकि हम लोग फिर से इसे क्रिएट करेंगे इसी ईमेल से। गो करते हैं, are you say yes. तो हमने राजतोष के ईमेल को यहाँ से डिलीट कर दिया बेसिकली। अब हम लोग फिर से यहाँ पे साइन अप करेंगे। तो मैं यहाँ पे साइन अप के बटन पे क्लिक करता हूँ। मैं अपना ईमेल यहाँ पे खोल के रखता हूँ यहाँ पे कि आपको दिखे। मैं अपना ईमेल का होम पेज यहाँ पे खोल के रखता हूँ। देखिए जब OTP आएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा बेसिकली। तो मैं यहाँ पे फिर से यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं अपना फुल नेम वहीं फिर से राजतोष, ईमेल में Rajtosh Ranjan at Gmail dot com password डाल देता हूँ। साइन अप पे हम लोग क्लिक करते हैं। देखिए OTP सेंड हो चुका है। यहाँ पे हम लोग का OTP आ भी चुका है। रिफ्रेश भी एक बार करके मैं दिखा दे रहा हूँ। देखिए पाँच हो गया, सॉरी OTP आया नहीं था। अब नया OTP यहाँ पे आ चुका है। देखिए यहाँ पे न्यू करके आ चुका है। पांचवा OTP ध्यान से देखिएगा। अब मैं रिसेंट पे क्लिक करता हूँ। मैंने रिसेंट पे क्लिक किया, देखिए अब रिसेंट सेंडिंग हो गया, सेंडिंग OTP हो रहा है, डॉट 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 है। अब जब तक ये सेंड नहीं होगा ये सेंडिंग ही रहेगा। देखते हैं बेसिकली ये सेंडिंग ही लिखा रह गया। देखते हैं क्या एरर है। हमको लगता है जावा स्क्रिप्ट से कुछ एरर आ रहा है। मैं कंसोल पे जाता हूँ, हाँ जावा स्क्रिप्ट से कुछ एरर है। कंसोल में जाते हैं, एरर दिखेगा, dollar Ajax is not defined. मैं, मुझे पता था कि ये एरर आने वाला है। मैं बेसिकली अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे जो base dot H T M L को मैं ओपन करूँगा, base dot H T M L को मैंने यहाँ पे ओपन किया और अब मैं यहाँ पे जो हम लोग जे क्वेरी को यहाँ पे इंपोर्ट किए हैं, मैं जे क्वेरी का लिंक अब फिर से पेस्ट करता हूँ अपने हेड में। यहाँ पे मैं हेड में इसे पेस्ट करूँगा जो कि पहले से ही पेस्टेड है। यहाँ पे हम लोग का जे क्वेरी पेस्टेड है, लेकिन मैं इसे हटाता हूँ और मैं फिर से अपना जे क्वेरी यहाँ पे ऑनलाइन सी डी एन लिंक लेके आया हूँ, उसे मैं पेस्ट कर रहा हूँ। अभी मैं इसे पेस्ट करूँगा और जस्ट इसी के नीचे मैं अपने इस स्क्रिप्ट टैग को, एजेक्स वाले फाइल को इंपोर्ट करूँगा। कंट्रोल एक्स करते हैं यहाँ से, इसे भी हेड में ही हम लोग करते हैं क्योंकि एक फंक्शन है वो बेसिकली अब सेव करते हैं इसको। मैं ये दोनों जो जे क्वेरी मेरे पास है इन दोनों को से भी प्रॉब्लम हो सकता है। मैंने लेटेस्ट वर्जन अभी जे क्वेरी का आप जे गूगल पे सर्च कर सकते हैं जे query latest C D N link, तो आप मैंने यहाँ पे भी प्रोवाइड करवा दिया है, आपको एक कोड मिल जाएगा। लेटेस्ट वर्जन मैंने जे क्वेरी का यहाँ पे लोड किया और नीचे में जो जे क्वेरी हम लोग लोड कर रहे हैं इसको मैं हटा देता हूँ। यहाँ पे जो जे query slim min dot J S इसका मैं कोई काम नहीं, इसको मैं हटा देता हूँ। अब मैं इसे सेव करता हूँ और मैं फिर से यूजर अपना डिलीट करके वही काम मैं रिपीट करूँगा। फिर से यहाँ पे ईमेल, ये जो, जो हम लोग को मेल आ रहा है बार बार, ये एक बार OTP रिसेंट से नहीं आ रहा है। रिसेंट में हम लोग का एरर आ रहा है और जावा स्क्रिप्ट एरर आ रहा है क्योंकि जे क्वेरी लोड नहीं हो पा रहा है। अब मैं इसे डिलीट करूँगा।
यहाँ पे हम लोग फिर से अब ट्राई करेंगे एक बार साइन अप करके। अब देखते हैं शायद अब एरर ना आए। मैं कंसोल खोल के ही साइन अप कर रहा हूँ। First name Ashish Singh, email में ये डालता हूँ और मैं साइन अप पे क्लिक कर रहा हूँ। हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे रिसेंड OTP पे क्लिक करता हूँ। देखिए अब एरर नहीं आया बेसिकली, और देखिए यहाँ पे सेंड हो चुका है। तो अब हम लोग दिखाता हूँ मैं आपको, इसको मैं काटता हूँ पहले और मैं इसे साइड बाई साइड ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए सात ईमेल आया, मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार अपने जीमेल को कि जो भी ईमेल आया हो पहले वाला वो सब आ जाए। देखिए इसे आठ ईमेल यहाँ पे आ चुका है। जैसे मैं यहाँ पे रिसेंट OTP पे फिर से क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सेंडिंग OTP देखिए हो गया है, बगल में मेरा OTP ये खुला भी है, ये सेंड हुआ। अब मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ बेसिकली, तो देखिए यहाँ पे नौ ईमेल आ चुका है हम लोगों को। मैं इसे ओपन करता हूँ, देखिए फिर से मैं अगर इसे रिसेंड करूँगा, सेंडिंग होके फिर रिसेंड हो गया। और देखिए फिर से यहाँ पे मैं इसे अपना ईमेल रिफ्रेश करूँगा, यहाँ पे देखिए दस ईमेल, मतलब ईमेल आने लगा है। रिसेंड करने पे नया ईमेल, नया कोड हम लोग को मिलने लगा है। देखिए यहाँ पे सबसे लेटेस्ट वाला जो कोड है नीचे में है सबसे nine nine eight nine six zero, लेकिन अगर मैं ऊपर वाला कोड डालता हूँ तो क्या होता है, ऊपर वाला एक बार कोड डाल के देखते हैं। ऊपर वाला अगर मैं कोड डालता हूँ, verify पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यू इंटर्ड और रॉन्ग OTP करके एरर आ गया, क्योंकि ये पहले वाला अब रिसेंट किए तो नया OTP जनरेट हुआ, तो अब नया OTP ये डालिए, तो नया OTP ये है। इसको मैं अगर पेस्ट करता हूँ और verify पे क्लिक कर देता हूँ तो ये क्या होगा कि अब अकाउंट हम लोग का क्रिएट हो चुका है। तो I hope कि आपको ये भी समझ में आया होगा कि हमने रिसेंट OTP पे कैसे काम किया। मैं इसे अब यहाँ पे इसे मिनिमाइज कर देता हूँ, इस अपने क्रोम को इसको बड़ा कर लेता हूँ। तो अकाउंट इज क्रिएटेड फॉर ये हम लोग का अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो रिसेंट भी हम लोग करने लगे हैं, ये सब काम हो गया। लेकिन एक और जो छोटा सा यहाँ पे प्रॉब्लम आता है वो सिंपल यही प्रॉब्लम है कि मान लीजिए कोई यूजर यहाँ पे क्रिएट किया, हम, हम लोग इस साइन अप पे आते हैं। मान लीजिए मैं एक और यूजर क्रिएट करूँगा आशीष सिंह नाम से, मैं इसका ईमेल डालता हूँ random at the rate random dot com, कुछ भी रैंडम डॉट कॉम कुछ भी मैं ईमेल डाल रहा हूँ वो भी सही नहीं है, और पासवर्ड डाल देता हूँ। मैं इस ईमेल को अभी अब कॉपी कर लेता हूँ एक बार, मैं इसे कॉपी करके साइन अप पे क्लिक करता हूँ तो देखिए OTP तो यहाँ पे सेंड हो चुका है। लेकिन मान लीजिए मैं अभी यूजर एक ऐसा हूँ जो मैं भूल गया, OTP में verify नहीं किया, मैंने काट दिया और बाद में फिर से आया, तो जब मैं बाद में आके फिर से इसी ईमेल से अगर मैं साइन अप करता हूँ, मैंने OTP यहाँ पे देखिए भेजा, ठीक, verify और अकाउंट OTP अभी मैं नहीं डाला हूँ, मैंने OTP यहाँ पे नहीं डाला, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ अपने एडमिन पैनल को, तो यहाँ पे देखिए random dot random at random dot com का बन गया एक अकाउंट। यहाँ पे एक्टिव इक्वल टू फॉल्स है, मतलब हम लोग लॉगिन नहीं कर पाएंगे, लॉगिन नहीं कर पाएंगे। लेकिन मैंने OTP यहाँ पे जो यहाँ पे OTP verification है, सॉरी यहाँ पे OTP verification ये मैंने नहीं किया और मैं चला गया यहाँ से। तो अब क्या करेगा कि अब मैं फिर से अगर इसी ईमेल से साइन अप करता हूँ, यही ईमेल मैंने डाला और पासवर्ड में कुछ डालता हूँ, पासवर्ड में मैं नेम में मैं कुछ और भी डाल देता हूँ और मैं साइन अप पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए user with this user name already exist बोल रहा है कि यूजर नेम इस ईमेल से एग्जिस्ट है। लेकिन अगर लॉगिन भी अगर हम इस ईमेल से करते हैं उसी पासवर्ड के साथ, मैं लॉगिन पे भी क्लिक कर देता हूँ, आपको लॉगिन करके भी दिखाता हूँ, कंट्रोल भी।
और मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे लॉगिन भी हम नहीं कर पा रहे हैं। तो ये तो भाई बड़ा समस्या वाला बात हो गया कि ना ही हम लॉगिन कर पा रहे हैं और ना ही हम साइन अप कर पा रहे हैं, तब तो हमारा ईमेल बर्बाद हो गया। लेकिन नहीं, हम लोग यहाँ पे जुगाड़ लगाएंगे, हम लोग यहाँ पे भी ये भी सिस्टम देंगे कि अगर आप OTP उस समय verify नहीं किए हैं तो आप अभी लॉगिन के टाइम अगर आप एक्टिव यूजर नहीं है तो आपको एक OTP भेजेगा, आप OTP पहले verify कीजिए तब लॉगिन हो पाइएगा आप। तो ये सिस्टम, जैसे अभी यहाँ पे एरर दे दे रहा है लॉगिन के टाइम, लेकिन नहीं, उस समय हम लोग एरर नहीं देंगे। अब हम लोग क्या करेंगे कि लॉगिन करेगा अगर एक्टिव यूजर नहीं होगा तो उसको पहले OTP भेजा जाएगा कि आप पहले अपने आप को verify कीजिए, उसके बाद आप लॉगिन कर पाइएगा। तो वो काम अब हम लोग करेंगे, तभी हम लोग का ये पूरा जो सिस्टम हम लोग इस पूरा Video जो कंप्लीट चालू किए हैं वो कंप्लीट होगा। तो आते हैं सबसे पहले अपने सबलाइम टेक्स्ट में, और देखिए यहाँ पे अगर मैं यूआरएल खोल के दिखाऊं तो हम लोग यहाँ पे जो लॉगिन का पाथ डाले हैं ये हम लोग लॉगिन भी यूज कर रहे हैं, यहाँ से लॉगिन व्यू इंपोर्ट करके यूज कर रहे हैं, लेकिन अब हम लोग इसका यूज नहीं करेंगे। मैं इसे कमेंट कर देता हूँ। अब हम लोग अपना लॉगिन व्यू खुद से हम लोग को बनाना होगा, क्योंकि ये जो लॉगिन व्यू है वो क्या करता है कि वो एक्टिव यूजर मांगता है, लेकिन अब हम लोग बनाएंगे कि अगर एक्टिव यूजर ना हो तो तुम OTP भेजो, ना ही कि तुम मांगो उससे सिस्टम ये सब, उसे लॉगिन ना होने दो। तो वो हम लोग अब काम करेंगे यहाँ पे। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अपना लॉगिन व्यू बनाएंगे। तो मैं सबसे पहले लॉगिन व्यू इसका बना देता हूँ। तो मैं view dot P Y open करता हूँ यहाँ पे, और इसके नीचे मैं लॉगिन व्यू बनाऊंगा। तो डेफ नाम देते हैं उसका लॉगिन व्यू ही, तो login underscore view, login view नाम देते हैं। इसमें आर्गुमेंट पहला रिक्वेस्ट होगा, और अभी के लिए हम शुरुआत में इसको पास लिख देते हैं क्योंकि अभी हम लोग इसका यूआरएल बना लेते हैं। तो मैं U R L dot P Y में क्या करूँगा, यहाँ पे डॉट व्यू से लॉगिन व्यू को भी इंपोर्ट करूँगा। तो login underscore view, login view को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया। अब हम लोग अपना पाथ ऐड करेंगे यहाँ पे, मैं कंट्रोल सी कंट्रोल we करता हूँ। यहाँ पे हम लोग लॉगिन लॉगिन करेंगे और साइन अप की जगह हम लोग लॉगिन व्यू को कॉल करेंगे। तो लॉगिन व्यू ये है और इसका नाम हम लोग लॉगिन देंगे जैसा कि हम लोग पहले दिए थे। अब हम लोग अपना लॉगिन यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो लॉगिन के लिए सबसे पहले दो चीज़ें देखिए, लॉगिन पे हम लोग अगर login dot H T M L को खोल के मैं दिखाऊं आपको यहाँ पे, तो यहाँ पे हमने एक फॉर्म यूज किया है। देखिए यहाँ पे फॉर्म एज क्रिस्पी, तो हम लोग को फॉर्म को तो पास करना ही होगा। तो अपने login dot H T M L में सबसे पहले आते हैं हम, और यहाँ पे हम लोग रिटर्न करते हैं, रिटर्न रेंडर, रेंडर पहला आर्गुमेंट इसमें रिक्वेस्ट होता है तो वहीं रिक्वेस्ट कर देंगे, कॉमा। दूसरा आर्गुमेंट हम लोग को यहाँ पे टेम्पलेट देना है, तो user user slash login dot H T M L पे भेजना है हमको, login dot H T M L. अब हम लोग फॉर्म कैसे भेजेंगे, तो फॉर्म के लिए हम लोग क्या करेंगे, ऑथेंटिकेशन फॉर्म जो बाय डिफॉल्ट हम लोग के Django ने एक ऑथेंटिकेशन फॉर्म क्रिएट करके रखा है उसको हम लोग इंपोर्ट करेंगे। तो इंपोर्ट करते हैं सबसे पहले उसको हम लोग। तो जैसे कि हम लोग अपने यहाँ views dot H T M L में मैं आता हूँ यूजर्स में, यहाँ पे यहाँ पे forms dot P Y में हमने यहाँ पे यूजर क्रिएशन फॉर्म को इंपोर्ट किया है। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और ऑथेंटिकेशन फॉर्म को हम लोग यहाँ पे इसको मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। From Django dot contrib dot dot forms हम लोग को इंपोर्ट करना है ऑथेंटिकेशन फॉर्म। तो मैं यहाँ पे ऑथेंटिकेशन फॉर्म को मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा। ऑथेंटिकेशन फॉर्म को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम फॉर्म में फॉर्म की जगह ऑथेंटिकेशन फॉर्म को यहाँ पे भेजेंगे। तो यहाँ पे मैं फॉर्म बना लेता हूँ, form is equal to authentication form, और हम लोग यहाँ पे फॉर्म में फॉर्म को भेज देंगे। देखिए आप ज़रूरी नहीं है कि ऑथेंटिकेशन फॉर्म का यूज करें, मैं ऐसे ही यूज़ किया क्योंकि मुझे एच टी एम एल अब उतना एच टी एम एल, देखिए हम लोग पहले यहाँ पे भी login dot H T M L को मैं यहाँ पे अगर आपको खोल के दिखाऊं तो यहाँ पे हमने फॉर्म का यूज़ किया है। तो मैंने ऑथेंटिकेशन फॉर्म को इंपोर्ट करके भेज दिया कि हमको यहाँ पे फिर फॉर्म नहीं बनाना पड़े। तो आप यहाँ पे फिर से वहीं अपना label, input type is equal to password, type is equal to user name, ऐसे करके टाइप इक्वल टेक्स्ट करके आप अपना यहाँ पे लॉगिन फॉर्म भी बना सकते हैं, क्योंकि बाद में हम लोग ऐसे ही इसके यूजर नेम और लॉगिन पासवर्ड को यहाँ पे हम लोग एक्सेस करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे form is equal to authentication form भेज दिया। अब इसको हम लोग सेव करते हैं और आते हैं अपने इस टेम्पलेट पे। ये मैसेज हम लोग कॉपी कर लेते हैं, इस मैसेज को हम लोग प्रिंट कराएंगे। तो यहाँ पे मैं क्रोम में ही पेस्ट करके रख लेता हूँ। ये मैसेज हम लोग तब भेजेंगे जब यूजर नेम और पासवर्ड गलत होगा। अब हम लोग इसको रिफ्रेश करते हैं इस पेज को। तो मैं Login Page को यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ। तो देखिए हम लोग का फिर से वही वही चीज़ खुल गया है। लेकिन अभी हम लोग अगर यूजर नेम और पासवर्ड कुछ भी डालेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये जो हम लोग का लॉगिन व्यू यहाँ से ओपन हुआ है ये केवल यही फॉर्म को भेज रहा है, कुछ काम वाम नहीं कर रहा है। तो अब हम लोग इसमें भी वही काम करेंगे अपना जो पहले रजिस्टर पेज में करते थे। चेक करेंगे कि क्या पोस्ट रिक्वेस्ट आ रहा है। तो यहाँ पे लिखेंगे if request dot method, method is equal to equal to post, post. अगर पोस्ट रिक्वेस्ट मारे तो हम लोगों को अब क्या करना है, अगर वो पोस्ट रिक्वेस्ट मार रहा है तो हम लोग तो सबसे पहले यूजर नेम और पासवर्ड को यहाँ पे एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे U S R, U S R name. मैं यू एस आर नेम इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि कंफ्यूजन ना हो, इसलिए यू एस आर नेम दे रहा हूँ। यूजर नेम ऐसे समझ लीजिए। यहाँ पे लिखेंगे request dot request dot post, और हम लोग किसको एक्सेस करेंगे, यूजर नेम को। तो यहाँ पे लिख देंगे यूजर नेम। देखिए अगर आप यहाँ पे इसे इंस्पेक्ट करें, इंस्पेक्ट मैं करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे इसका जो नेम है इस इनपुट बॉक्स है वो यूजर नेम है और पासवर्ड वाला, पासवर्ड वाले का नेम पासवर्ड है। देखिए नेम इज इक्वल टू इसका पासवर्ड है। तो इसी से एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग यूजर नेम में यूजर नेम को एक्सेस किया और ऐसे ही कंट्रोल सी कंट्रोल भी करूँगा। यहाँ पे पासवर्ड, तो P A W S W D password लिख रहा हूँ और यहाँ पे हम लोग को पासवर्ड को एक्सेस करना है, तो P A W S W O R D password. तो हम लोग यूजर नेम और पासवर्ड दोनों को यहाँ पे एक्सेस कर चुके हैं। अब हम लोग को चेक करना है कि ये ऑथेंटिकेटेड यूजर है कि नहीं। तो उसके लिए हम लोग को ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, Django हम लोग के लिए काम करके रखा हुआ है, उस फंक्शन से बस भेज के चेक करवा लेना है कि क्या ये एक ऑथेंटिकेटेड यूजर है या फिर नहीं है।
तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले Django dot contrib dot auth से ऑथेंटिकेशन को इंपोर्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा from Django dot contrib dot auth import authenticate. Authenticate और लॉगिन दो मॉड्यूल को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया है, आपको दिख रहा है। तो ऑथेंटिकेट क्या है? ऑथेंटिकेट ये, ये फंक्शन है, ये क्या करता है कि ये चेक करता है कि क्या ये यूजर ऑथेंटिकेटेड यूजर है और इसका यूजर नेम और पासवर्ड सही है, ये चेक करता है। और लॉगिन फंक्शन क्या करता है कि आप किसी भी यूजर को अगर पास कर दीजिएगा लॉगिन फंक्शन में तो वो क्या हो जाएगा, हमारे सिस्टम में लॉगिन हो जाएगा। यही ये दोनों फंक्शन का काम है। तो आइए मैं इसका काम आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमने पासवर्ड और यूजर नेम यहाँ पे हम लोग मंगा चुके हैं। अब हम लोग क्या करेंगे कि अब हम लोग देखेंगे कि क्या यह ऑथेंटिकेटेड यूजर है, ये आईडी पासवर्ड सही है। तो लिखेंगे यहाँ पे हम user is equal to, user नाम का एक वेरिएबल बनाएंगे, user equal to authenticate. Authenticate नाम के फंक्शन में सबसे पहला जो आर्गुमेंट पास होता है वो होता है रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट और दूसरा आर्गुमेंट होगा यूजर नेम। तो user name is equal to, user name में हम लोग पास कर देंगे U S R name, U S R name, U S R name और पासवर्ड में फिर comma password P A double S W R D, password is equal to password में पासवर्ड को हम लोग पास करेंगे P S W R D. देखिए अब यूजर नेम ऑथेंटिकेट, अगर ये यूजर ऑथेंटिकेटेड नहीं होगा, अगर ये यूजर, यूजर नेम और पासवर्ड सही नहीं होगा तो ये क्या करेगा, ये क्या करेगा कि ये यूजर में नन रिटर्न करेगा। अगर ये यूजर ऑथेंटिकेट होगा, मतलब ये यूजर नेम और पासवर्ड सही होगा, तो ये क्या करेगा, इस यूजर में ये यूजर के ऑब्जेक्ट को रिटर्न करेगा। तो देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पे अब चेक करेंगे if user is not none, nine नहीं नन, हम लोग यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि अगर यूजर नन ना हो, if user is not none, अगर यूजर नन ना हो मतलब कि ये यूजर में कुछ और आए नन के अलावा, अगर ये मान लीजिए यूजर वैलिड है तो यहाँ पे क्या रिटर्न करेगा, एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा यूजर का, इस यूजर का ऑब्जेक्ट। अगर ये वैलिड नहीं है तो यहाँ पे नन रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे अगर ये यूजर नन नहीं हो, if user is not none, मतलब यूजर ऑथेंटिकेट सही है, तो हम लोग क्या करेंगे, लॉगिन कर देंगे इसे। तो लिखेंगे लॉगिन, लॉगिन और यूजर, बस इस यूजर को हम लोग इसमें अपने साइट में लॉग इन कर देंगे। इसकी मैं लॉगिन में पहला जो आर्गुमेंट पास होता है वो रिक्वेस्ट पास होता है, तो यहाँ पे रिक्वेस्ट और दूसरा आर्गुमेंट लॉगिन। तो पहला आर्गुमेंट रिक्वेस्ट और दूसरा लॉगिन। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस यूजर को अपने साइट में लॉगिन कर देंगे और फिर हम लोग इसे रिडायरेक्ट कर देंगे होम पेज पे। तो अगर लॉगिन कर लिए तो होम पेज पे रिडायरेक्ट कर देंगे। तो return redirect, return redirect home पे हम लोग इसे रिडायरेक्ट कर देंगे। हमने होम पेज से भेज दिया, ओके। लेकिन अगर अगर क्या हो कि यूजर एग्जिस्ट नहीं करता हो, जो यूजर ऑथेंटिकेट हमने ये तो डाल दिया, लेकिन ऐसा होगा कि यूजर एग्जिस्ट ही नहीं करता हो, हमारे पूरे फाइल में ही एग्जिस्ट नहीं करता हो, हमारे डेटाबेस में ऐसा यूजर कोई है ही नहीं इस यूजर नेम और पासवर्ड से, इस यूजर नेम से बेसिकली इस यूजर नेम से हम लोग के पास यूजर है ही नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे कि you have entered wrong user and password. तो लिखेंगे L if, L if function लगाएंगे, user object user dot objects dot filter, filter user name में हम लोग यूजर नेम पास करेंगे, तो user name is equal to U S R name, U S R name, U S R name dot exist. अगर ये एग्जिस्ट करता हो तो, तो ये होगा, लेकिन हम लोग इसका नॉट चेक करेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग को एरर पैदा करना है यहाँ पे, तो लिखेंगे if not user exist, मतलब अगर ये यूजर एग्जिस्ट नहीं करता हो तो क्या करें। अगर ये यूजर नहीं एग्जिस्ट करता है तो हम लोग एक मैसेज यहाँ पे भेजेंगे, यहाँ पे एक एरर मैसेज बेसिकली भेजेंगे। तो मैं मैसेज का यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ वार्निंग वाला, जो मैंने ऊपर में भी भेजा था एक जगह। तो हम लोग यहाँ से इस मैसेज को कॉपी करते हैं और ये दोनों बेसिकली यहीं हम लोग काम करेंगे। इसे फिर से रिडायरेक्ट कर देंगे हम लोग Login Page पे ही। तो एल इफ पेस्ट और रिटर्न रिडायरेक्ट लॉगिन। अगर ये user dot object dot filter dot exist not, मतलब कि अगर ये यूजर एग्जिस्ट नहीं करता, इस यूजर नेम से कोई यूजर एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो हम लोग यहाँ पे एक मैसेज लिखेंगे ये वाला जो हम लोग यहाँ पे कॉपी करके रखे हुए हैं अपने क्रोम में, please enter a valid user name and password. तो मैं कंट्रोल ए कंट्रोल सी करके यहाँ पे इस मैसेज को यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, please enter correct user name and password, note both field may be case sensitive. ये हम लोग यहाँ पे प्रिंट करेंगे। तो हम लोग ये भी लिख सकते हैं कि user is not exist with this user name. आप जो भी यूजर आप मैसेज देना चाहें वो दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यही देना चाहूँगा, चाहे आप वो भी दे सकते हैं कि ये यूजर नेम एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। अगर अब हम लोग को क्या चलना है कि अगर देखिए, अगर ये नन होगा, नन होगा, नन नहीं होगा, मतलब यूजर और ये पासवर्ड सही होगा तो ये लॉगिन हो जाएगा। अगर यूजर में एग्जिस्ट ही नहीं करता है तो ये लिखेगा कि please correct user name and password. लेकिन अगर ये दोनों चीज़ नहीं होगा तो क्या होगा, इसका मतलब कि ये यूजर नेम और पासवर्ड गलत भी है और ये यूजर एग्जिस्ट भी करता है। तो अब हम लोग चेक करते हैं, ये अगर यूजर एग्जिस्ट करता है तो हम लोग अब चेक करेंगे क्या ये एक्टिव यूजर है। एल इफ नॉट, मतलब अगर ये एक्टिव यूजर ना हो, ये हम लोग को चेक करना है। तो user dot object dot get लिखेंगे, user dot object dot get, और यहाँ पे हम लोग user name is equal to, user name हम लोग यूजर नेम को पास कर देंगे, यू एस आर नेम है हम लोग का बेसिकली, यूजर नेम में हम लोग यू एस आर नेम को पास कर देंगे। अगर अगर ये L if not user dot object dot get इस user dot is active, अगर ये यूजर एक्टिव नहीं हो तो, अगर ये यूजर एक्टिव नहीं होगा तो हम लोग क्या करेंगे, फिर से वहीं अपना मैसेज भेजेंगे और OTP OTP send करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यूएसआर ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। तो USR is equal to user dot object dot get, sorry get, यहाँ पे हम लोग user name is equal to USR name कर देंगे। यूएसआर नेम, ये ऑब्जेक्ट हमने एक यूजर ऑब्जेक्ट बनाया, सॉरी सेमीकोलन मैंने दे दिया, ये यूजर ऑब्जेक्ट बनाया। उसके बाद हम लोग को इसमें OTP भेजना है। सिंपली हम लोग OTP send करेंगे और verify करेंगे कि तुम एक्टिव नहीं हो भाई, अब तुम अपना OTP डाल के एक्टिव हो जाओ और लॉगिन कर लो तुरंत। तो हम लोग अब क्या करेंगे, यूजर ऑब्जेक्ट नाम, अब हम लोग यहाँ से ये जो OTP क्रिएशन है यहाँ से हम लोग इसको कॉपी करके यहाँ पे फिर से हम इसे पेस्ट कर देंगे। देखिए कैसे, यहाँ पे user OTP random dot randint एक OTP क्रिएट करेगा, यूजर डॉट ऑब्जेक्ट डॉट, फिर से इसके ये जो यूजर है इसके डेटाबेस में यूजर OTP डेटाबेस में इस OTP को ऐड करेंगे। मैसेज यही है, मैसेज सेम वही रहेगा, मैसेज ईमेल हम लोग सेंड कर चुके हैं। लेकिन अब हम लोग यहाँ पे OTP भेजे हैं तो अब OTP फिर से इनपुट लेंगे। तो जैसा हम लोग लॉजिक Sign Up Page में लगाए थे वही लॉजिक हम लोग इसमें भी लगाएंगे, लेकिन अब बस Login Page पे बदल जाएगा। OTP is equal to true जो हम लोग भेजे थे यही काम हम लोग यहाँ पे भी करेंगे। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं इसे फिर से पेस्ट कर देता हूँ। L if paste return render करेंगे अब हम लोग कि अब तुम भाई OTP डालो और अपना verify करो। OTP is equal to true मतलब OTP डालना है और यूजर में हम लोग यूजर डालते हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ पूरा हम लोग अपना व्यू कंप्लीट करते हैं। अगर ये कुछ ना हो एल्स, तो ज़रूर है कि एरर ही है, तो हम लोग एल्स में क्या करेंगे, फिर से यही मैसेज प्रिंट करके लॉगिन पे भेज देंगे कि सही ईमेल आईडी और पासवर्ड डालो। एल्स में यही मैसेज हम लोग प्रिंट कर देंगे। तो ये हम लोग का समझ में आया आपको। मैं एक बार फिर से आपको कन्वीनियंट के लिए समझा देता हूँ। अगर ये यूजर, देखिए यूजर नेम और पासवर्ड हमने यहाँ पे, तो सबसे पहले ये फॉर्म जाएगा ऑथेंटिकेशन फॉर्म, तो फॉर्म में से यूजर नेम और पासवर्ड हमने यहाँ पे निकाला। यूजर नेम पासवर्ड के ऑथेंटिकेट मेथड को भेज के चेक किया कि क्या ये यूजर नेम और पासवर्ड सही है। अगर ये सही रहेगा तो उस यूजर नेम से यूजर का ऑब्जेक्ट इस यूजर में आ जाएगा, अगर नहीं तो इसमें नन आएगा। तो हमने यही चेक किया कि if user is not none, अगर ये नन नहीं है मतलब कि ये जरूर ये यूजर सही है, पासवर्ड यूजर सही है, तो हमने लॉगिन कर दिया, इसका लॉगिन कर दिया और रिडायरेक्ट कर दिया होम पेज पे कि हाँ भाई तुम लॉगिन हो, ठीक। एल्स if, अगर ये क्या हमने चेक किया कि अगर ये एग्जिस्ट नहीं करता है, if not exist, ये यूजर एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो फिर से मैसेज एरर मैसेज भेजेंगे कि भाई तुम्हारा यूजर एग्जिस्ट नहीं करता है।
और यहाँ पे फिर अगर उसके बाद हमने चेका कि अगर ये एक्टिव यूजर नहीं है, else if not user dot is active, ये यूजर ये एक पूरा यूजर ही तो देता है और user is not active user, अगर ये एक्टिव यूजर नहीं है तो हम लोग फिर से OTP यहाँ पे क्रिएट किए, भेजे और इसे रेंडर कर दिए फिर से साइन अप डॉट एच पे। सॉरी, मैंने यहाँ पे log sign up dot यहाँ पे हम लोग लॉगिन डॉट एच पे इसे भेजेंगे, क्योंकि अब ये लॉगिन में ये काम हो रहा है तो अब हम इसे लॉगिन डॉट एच पे भेजेंगे। हमने लॉगिन डॉट एच पे भेजा, O T P is equal to true कर दिया और यूजर भी हमने पास किया। एल्स अगर इसके अलावा भी कोई एरर आता है तो यही सिंपल बात बोल देंगे कि भाई तुम्हारा यूजर नेम पासवर्ड गलत है, तुम कुछ और ट्राई करो, देखो तुम गलत यूजर नेम डाले हो। यहाँ पे आप लोग एक सवाल पूछिएगा कि भाई तुमने यहाँ पे एल्स if ये मैसेज वाला यहाँ पे क्यों लिखा और ये यहाँ पे क्यों लिखा। देखिए इसको अगर ऊपर नीचे कर देंगे ना तो एक केस में एरर जनरेट होगा। मैं बताता हूँ कैसे एरर जनरेट होगा। देखिए अगर मैं यह एग्जिस्ट को नीचे रखूँगा तो ये क्या होगा कि सबसे पहले ये कोड रन होगा, क्योंकि ये ऊपर रहेगा ये नीचे रहेगा। तो ये जब कोड पहली बार रन होगा तो ये क्या होगा, user dot object dot get user name, ये यूजर नेम गेट करेगा। अगर ये गेट यूजर नेम से कर रहा है यहाँ पे इस यूजर नेम से, अब मान लीजिए यूजर एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तब यहाँ पे एक एरर जनरेट होगा कि ये यूजर नेम से यूजर एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो इस एक्टिव होने का कोई चांस ही नहीं है। इसीलिए हम लोग सबसे पहले ही चेक कर लिए कि एग्जिस्ट करता है कि नहीं। अगर ये एग्जिस्ट करता है तभी यहाँ पे कमांड आएगा, तभी ये रन करेगा। आई होप कि आपको ये समझ में आया, बेसिक इफ स्टेटमेंट है। तो हमने इस फ्लो में इस डेटा को काम करवाया है। यहाँ पे अगर ये एग्जिस्ट करता है तो यहाँ पे आ जाएगा। देखिए अगर, अगर ये नन है तो यहाँ पे, अगर ये नन है मतलब और सही पासवर्ड नहीं डाला है तो यहाँ पे आएगा। अगर ये यूजर एग्जिस्ट करता है मतलब एग्जिस्ट है, मतलब यूजर हमारे डेटाबेस टेबल में इस यूजर नेम से है, तो फिर ये कमांड यहाँ पे आ जाएगा, ये रन नहीं होगा। और यहाँ पे चेक करेगा कि अगर ये एक्टिव है, अगर ये एक्टिव यूजर नहीं है तो ये OTP भेजेगा और फिर से यहाँ पे भेज देगा। तो हम लोग अब चलते हैं अपने login dot H T M L पे और sign up dot H T M L में जो भी काम हम लोग किए थे login dot H T M L में उसे पेस्ट कर देते हैं। क्या काम किए थे यहाँ पे देखिए, if O T P वाला जो है ना, यहाँ पे if O T P के बाद जितना भी फॉर्म है इसे हम लोग कॉपी करेंगे, एल्स तक कॉपी किया मैंने और इसे मैं login dot H T M L में भी पेस्ट करूँगा। मैं इसे सेव करता हूँ और यहाँ पे login dot H T M L में मैसेज के नीचे फॉर्म के जस्ट ऊपर मैं इसे पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पे एल्स में ये फॉर्म और फिर फॉर्म के नीचे हम लोग एंड इफ कर देंगे, बिल्कुल वही जो पहले लॉजिक था एंड इफ. अगर ये OTP आए, O T P is equal to true अगर भेजेगा, OTP अगर भेजेगा, यहाँ पे OTP अगर सेंड करेगा, मैं इसे नीचे करता हूँ, तो हम लोग का ये verify और email OTP भेजेगा, वहीं रिसेंट OTP वाला सब प्रोग्राम रन करेगा। अगर ये नहीं भेजेगा OTP, अगर ये OTP नहीं भेजेगा उधर से, मतलब फॉर्म आ रहा है तो यहाँ पे फॉर्म सिंपली दिखा देगा, लॉगिन फॉर्म दिखा देगा।
यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे verify पे क्लिक करेंगे तो फिर रिक्वेस्ट वहीं पे जाएगा, तो मैं इसे सेव करता हूँ बेसिकली। और रिसेंड पे यही फंक्शन कॉल होगा जो कि हम प्री डिफाइंड फंक्शन हमने जावास्क्रिप्ट का बनाया है, तो ये सब सही है। अब हम लोग आते हैं, अब जब यहाँ पे OTP send करेगा तो फिर से वहीं हम लोग अपना जो रजिस्ट्रेशन में किए थे OTP, OTP verification के लिए पोस्ट में, वो सब काम करेंगे। तो अब आते हैं यहाँ पे, अब मैं यहाँ से सब कॉपी करता हूँ, मैं अभी आपको समझाता हूँ मैं अभी क्या करूँगा। If get OTP, इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ से कंट्रोल सी और मैं इसे यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। लॉगिन में यहाँ पे जस्ट पोस्ट के जस्ट नीचे मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। अब देखिए गेट OTP करेंगे, OTP फिर से आएगा, अगर OTP डालेगा तो आएगा, नन रहेगा। और अगर OTP यहाँ पे आएगा तो हम लोग क्या करेंगे, गेट OTP करेंगे, वही जो हम लोग साइन अप में कर रहे थे, गेट user करेंगे, user को लेंगे, फिर user ऑब्जेक्ट बनाएंगे और फिर OTP को चेक करेंगे कि OTP हमारे OTP last OTP के बराबर है कि नहीं, फिर उसके user को एक्टिव कर देंगे और user डॉट सेव कर देंगे और मैसेज यहाँ पे जो हम लोग भेज रहे हैं अकाउंट इज क्रिएटेड फॉर, ये अब हम लोग नहीं भेजेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे कि OTP जब सही हो गया तो हम लोग इसे लॉगिन करवा देंगे। क्या करवा देंगे, लॉगिन। अब देखिए OTP वो डाल दिया, तो OTP भी डाला, पासवर्ड भी डाला, सब कुछ सही है, मतलब ऑथेंटिकेटेड user है। तो अब हम लोग इसे direct login into our website करवा देंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे लॉगिन, लॉगिन, पहला आर्गुमेंट इसका रिक्वेस्ट जाता है, सॉरी रिक्वेस्ट जाता है, और दूसरा आर्गुमेंट इसमें जाता है हम लोगों का user. तो यहाँ पे user हम लोग का USR है, तो user, और यहाँ पे रिटर्न Login Page पे नहीं, हम लोग इसे होम पेज पे कर देंगे। और अगर user ऑथेंटिकेटेड हो तो Login Page नहीं खुलना चाहिए, ये भी हम लोग का एक सिस्टम होना चाहिए ना। अभी यहाँ पे जो ये था सिस्टम वो लॉगिन पे भेज रहा था, लेकिन अगर user लॉगिन हो पहले से ही तो Login Page नहीं खुलना चाहिए, तो उसका भी हम लोग यहाँ पे सेटिंग कर देते हैं। यहाँ पे लिखते हैं सबसे पोस्ट के ऊपर ही if request dot user, request dot user dot is authenticated, अगर ऑथेंटिकेटेड user हो मतलब पहले से ही लॉगिन user हो, तो हम लोग क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे, रेंडर कर देंगे, रेंडर रिटर्न रिडायरेक्ट, रिडायरेक्ट इसे होम पेज पे हम लोग भेज देंगे। भाई तुम पहले से ही लॉगिन हो तो तुम यहाँ पे क्यों आ रहे हो, तुम होम पेज पे जाओ। अगर देखिए OTP डाला, मैं इसको फिर से समझाता हूँ, OTP अगर है तो यहाँ पे OTP is equal to true होगा तो ये if statement run करेगा, अगर OTP नहीं डाला तो नन रहेगा, तो ये रन नहीं करके हम लोग का प्रोग्राम यहाँ से रन होगा। अगर ये रन करेगा तो यहीं पे रिटर्न हो जाएगा वैल्यू, तो यहाँ पे रन आगे का वैल्यू रन नहीं होगा, बस यहीं तक रन होगा, इतना ही कोड हम लोग का रन होगा। तो अभी हम लोग अगर OTP उसका सही है तो क्या करेंगे, एक्टिव इसका ट्रू कर देंगे, एक्टिव user बना देंगे, user डॉट सेव कर देंगे और user को लॉगिन भी कर देंगे और रिडायरेक्ट कर देंगे होम पेज पे, क्योंकि ये लॉगिन करने के लिए ही user आया था, पासवर्ड डाला, लेकिन वो एक्टिव user नहीं था। तो हमने क्या किया, पहले उसे एक्टिव user बनाया OTP भेज के और फिर लॉगिन करने दिया, लॉगिन कर दिया, रिडायरेक्ट होम पे कर दिया। अगर OTP verify नहीं होगा तो वार्निंग मैसेज देंगे, message dot warning request dot enter wrong OTP, और यहाँ पे साइन अप नहीं, यहाँ पे हम फिर से लॉगिन डॉट एच टी एम एल पे भेजेंगे O T P equal to और user में यू एस आर ही भेज देंगे। तो यू एस आर हम लोग का यहाँ पे डिफाइंड है। तो बेसिकली इतना हम लोग सही किए हैं, OTP जाने लगा। अब हम लोग क्या करते हैं, एक यूजर क्रिएट करते हैं। मैं आता हूँ अपने इस दूसरे वाले क्रोम में और मैं सॉरी यहाँ ही नहीं, ये दूसरे वाले क्रोम को मैं ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पे एडमिन पैनल में अपने साइट के Rajtosh Ranjan वाला जो अकाउंट है मैं उसे डिलीट कर देता हूँ। तो मैं पीछे आता हूँ यूजर्स में और यहाँ पे Rajtosh Ranjan वाला जो अकाउंट है मैं इसे डिलीट करता हूँ और फिर से क्रिएट करेंगे। Go, yes I am sure. अब हम लोग फिर से इसे टेस्ट करते हैं, आते हैं अपने इसमें और हम लोग एक अकाउंट फिर से क्रिएट करते हैं। तो मैं इसे काट रहा हूँ अभी फ़िलहाल के लिए और मैं यहाँ पे एक साइन अप पे क्लिक करूँगा, Ashish Singh Rajtosh Ranjan at Gmail dot com और मैं फिर से एक साइन अप पे क्लिक किया मैंने। देखिए OTP भेज दिया, लेकिन अभी हम लोग OTP उसका डालेंगे नहीं। मैं डायरेक्ट Login Page पे जा रहा हूँ। देखिए मैं Login Page पे यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, मैं Login Page पे चला गया, OTP नहीं डाला। जब मैंने OTP नहीं डाला तो क्या हुआ, देखिए पहला नंबर तो हम लोग का OTP यहाँ पे मिल चुका होगा। मैं यहाँ पे अपना जीमेल अकाउंट दिखा दूँ आपको। यहाँ पे OTP हम लोग को मिल चुका है, लेकिन हम लोग OTP वहाँ पे नहीं डाले, बैक चले गए, Login Page पे चले गए। तो यूजर तो हम लोग का क्रिएट हुआ होगा। यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ इसको, देखिए यहाँ पे Rajtosh Ranjan at Gmail dot com यहाँ पे यूजर तो क्रिएट हुआ, लेकिन ये एक्टिव यूजर नहीं होगा। देखिए यहाँ पे एक्टिव इसका फॉल्स है अभी। तो अब हम लोग इससे लॉगिन करते हैं तो क्या होता है, क्योंकि हमने लॉगिन पैनल को फिर से अपना हटाया है, अपना लॉगिन भी हमने फिर से क्रिएट किया है। तो अब इसको लॉगिन करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ Rajtosh Ranjan at Gmail dot com से, ओ sorry Rajtosh Ranjan at Gmail dot com से, और पासवर्ड डाल देता हूँ और मैं लॉगिन पे अब क्लिक करता हूँ। जिसमें मैं लॉगिन पे क्लिक कर रहा हूँ, देखिए फिर से verify OTP ये खुल गया। फिर ये इधर इसलिए खुला क्योंकि हमने Login Page में फिर से यहाँ पे एम टी फोर नहीं डाले हैं। देखिए मैं login dot H T M L दिखा रहा हूँ, हम लोग यहाँ पे एम टी केवल डाले हैं, यहाँ पे हमको एम डी फोर डालना है। अब ये खुल जाएगा सही से, कोई दिक्कत का बात नहीं। तो यहाँ पे हम लोग को फिर से यहाँ पे आते हैं, सॉरी यहाँ पे देखिए हम लोग को OTP भेजा। मैं अब दोनों को एक एक तरफ खोल लेता हूँ ऐसे, और इसको भी मैं एक तरफ खोलूँगा अपना ईमेल। देखिए बारहवां OTP यहाँ पे आ गया। अब रिसेंट OTP करके चेक करते हैं कि आ रहा है कि नहीं। OTP सेंडिंग हो रहा है, सेंड हो गया। इसे फिर से रिफ्रेश करते हैं हम। देखिए तेरहवां OTP आ गया यहाँ पे हम लोग का, तेरहवां OTP भी आ गया। फिर से रिसेंड करेंगे, रिसेंड हो गया और यहाँ पे चौदहवा OTP भी हम लोग का यहाँ पे आ चुका है। मतलब ये काम कर रहा है। अगर हम लोग फिर से इसे न डालें, अगर OTP हम लोग इसमें डाल के चेक करते हैं कि काम करता है कि नहीं, पहले एक बार ये भी चेक करना जरूरी है भाई। हम लोग अभी गलत OTP डालते हैं, कुछ भी कुछ भी मैंने गलत OTP डाला और मैं verify पे क्लिक करता हूँ तो O T P you enter wrong O T P, सही आंसर है भाई, बोला कि हाँ गलत OTP डाले हो और एक्टिव यूजर नहीं था तो देखिए हम लोग को वहाँ पे भेज दिया। अगर एक्टिव यूजर होता तो क्या होता बाद में बताते हैं। अभी मैं लेटेस्ट वाला OTP हम लोग का ये है, सबसे नीचे में यही है। मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ सॉरी ये मैंने क्या पेस्ट किया, ये मैं कॉपी करता हूँ और इसमें मैं पेस्ट करता हूँ और मैं यहाँ पे verify पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए verify तो हुआ और लॉगिन भी हो गया। देखिए लॉगिन होता है तभी हम लोग का यहाँ पे लॉगआउट का बटन आता है। मैं इसको हटाता हूँ अभी। देखिए जब लॉगिन होता है तभी हम लोग का ये लॉगआउट वाला बटन यहाँ पे दिखता है। तो अभी ये लॉगआउट का बटन आ गया, मतलब हम लोग लॉगिन है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे लॉगआउट पे क्लिक करता हूँ तो देखिए अब हम लोग लॉगआउट हो गए। अब हम लोग का यूजर एक्टिव यूजर हो चुका है राजतोष वाला। तो Rajtosh Ranjan at Gmail dot com और हम लोग यहाँ पे इस पर डालते हैं कोड, अपने पासवर्ड डालते हैं, लॉगिन पे क्लिक करते हैं। देखिए फिर से ये लॉगिन हो गया। ये फिर से हम लोग लॉग आउट करते हैं और पासवर्ड को गलती डाल के देखते हैं। हम कुछ भी ईमेल डालते हैं, इसमें यूजर नेम में कुछ भी गलत डाल देते हैं और इसमें भी कुछ भी डालते हैं, लॉगिन करते हैं। तो ऐसे क्या एरर आ रहा है, देखिए please enter a correct user name and password, note password में भी केस सेंसिटिव। हमने यहाँ पे सक्सेस यूआरएल भेजा है। देखिए हमने एक मिस्टेक किया है यहाँ पे, छोटा सा मिस्टेक है, कोई बड़ा एरर नहीं है। यहाँ पे हम लोग व्यू डॉट पी वाई में प्लीज चेक में मैसेज डॉट सक्सेस डाला है, जबकि जबकि मैसेज डॉट वार्निंग हम लोग को डालना है। यहाँ पे please enter a correct user name and password, तो यहाँ पे हम लोग वार्निंग कर देते हैं, वार्निंग ऐसे हम लोग एक जगह और डाले हैं यहाँ पे, तो इसको भी हम लोग वार्निंग कर देते हैं, वार्निंग। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे Rajtosh Ranjan at Gmail dot com फिर से डालते हैं पासवर्ड गलत। अब मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, पासवर्ड मैंने बेसिकली सही डाल दिया है इस बार, तो लॉगिन हो गया। अब मैं पासवर्ड गलत डालता हूँ, राजतोष पासवर्ड मैं गलत डाल देता हूँ कुछ भी रैंडम, लॉगिन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए please enter correct user name and password, note that both field may be case sensitive. मतलब हम लोग का यहाँ पे सही से ओपन हो चुका है, हम लोग सही से लॉगिन पैनल अब काम करने लगा। इस बार लॉगिन हमने खुद से बनाया, अपना जो Login Page था हमने लॉगिन व्यू अपना खुद से बनाया। ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया लेकिन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो था। हमने OTP के साथ काम किया, हमने OTP भेजा, यूजर ऑथेंटिकेशन भेजा। ऐसे ही हम लोग बाद में जब अपना प्रोफाइल बनाएंगे, इससे बाद वाले वीडियो में ही हम लोग अपना प्रोफाइल क्रिएट करेंगे, तो प्रोफाइल में हम लोग क्या करेंगे, टू स्टेप वेरिफिकेशन का भी सिस्टम देंगे कि आप टू स्टेप वेरिफिकेशन भी इनेबल कर सकते हैं, तो उसको भी करेंगे, मज़ा आएगा उसको भी करने से। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ThankYou for Watching this video.